Hello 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 hello, welcome welcome welcome. Good evening everyone, a very very good evening everybody. सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है इस इम्पोर्टेंट सेक्शन में। चलिए, उम्मीद है सभी लोग यहाँ पे सेहत वाइज ठीक होंगे। सबसे पहली बात तो हाँ, राहुल कुमार जी, आपकी खबर सस्ती, बस डेट अलग थी, बाकी हाँ, चलिए कोई बात नहीं, कभी न्यूज़ फेक तो कभी सही भी निकलती है, ठीक है ना। बट हम वो ऐसी न्यूज़ थी ना कि हम चाह नहीं रहे थे कि वो सच निकले, ठीक है, तो इसलिए हम यकीन जानबूझ के नहीं करना चाह रहे थे, क्योंकि बिल्कुल भी नहीं मूड था। कम से कम एक पेपर तो ऐसा था जिस पे हम कंटिन्यूस लगे थे, क्योंकि क्या है ना, अब कोई आप स्पेशल सेशन निकालो, 25 डेज स्पेशल सेशन, 25 डेज तो वो तभी इंपॉर्टेंट है ना। अब वो 3 महीने बाद वो 25 डेज थोड़ी ना पड़ेगा कोई, समझ रहे हो ना। सबसे बड़ी दिक्कत यह है। तबीयत बच्चों, तबीयत का बस क्या बोलो कि तबीयत तो ठीक ही है, तबीयत के बारे में ज़्यादा डिस्कस नहीं करते हम लोग, क्योंकि वो सभी की ख़राब है इस टाइम तो। कोई शायद ही कोई है जिसको बुखार या जुकाम जैसी दिक्कतें ना हो रही हो, तो सभी को, सभी को हो गया। बस दिक्कत थोड़ी सी ये हुई है कि हमारी टीम में लगभग, अ, मोर देन 50% लोगों की तबीयत ख़राब ही है, तो इसीलिए हमने डिसीज़न मजबूरन ये लेना पड़ा हमें कि हमने अपनी टीम को 2-3 दिन सभी को ऑफ कर दिया है। तो फिलहाल आज से अगले 2-3 दिन तक फ़िलहाल कोई नहीं है अवेलेबल सिवाय मेरे, तो मैं तो आपके साथ आता ही रहूँगा, ठीक है ना, अपना तो काम ही है, ठीक है। चलिए, तो आज मेरा यहाँ पे बच्चों लाइव आने का मेन मकसद ये था कि थोड़ा आप लोगों से बिना डिस्कशन करे तो मैं क्या ही डिसाइड करूँ कि आगे क्या करना है, कैसे चलना है, क्योंकि फॉर्मेलिटी के लिए कोई भी सेशन में चलाना नहीं चाहता। पोर्टल में तो फिर भी कहीं ना कहीं थोड़ा सा चीज़ें रहती हैं पता कि कैसे करना है, क्या करना है, क्योंकि वहाँ सिलेबस एग्जाम ओरिएंटेड काम हो रहा है, लेकिन यहाँ पे एग्जाम बदलते रहते हैं तो उसके हिसाब से काम बदलता रहता है, ठीक है ना। तो तबीयत तबीयत का ध्यान रखते हुए सभी जो है, मतलब वही वाली बात है यार, मेरी दवाई भी तुम ही लोग हो, है ना, तो ख़राब हो जैसी भी हो, हमें आपस में डिस्कस करके काम तो करना ही है आगे, ठीक है। बाकी हाँ बिल्कुल बिल्कुल, एग्जाम के लिए तो कई परेशानियां खड़ी हैं। तो यहाँ पे बच्चों मेरा डिस्कस करने का अर्थ ये था कि कौन-कौन से एग्जाम हमारे हैं यहाँ पे, ताकि हम प्रॉपर अपनी तैयारी को एक सही तरीके से देख सकें। तो एग्जाम्स जो हमारे यहाँ पे बच्चों, हमारे गवर्नमेंट एग्जाम जो हमारे सामने आपके थे वो है हमारा that is called UPSSC-AE का एग्जाम, ठीक है। सेकंड UPSSSC-JE का एग्जाम, ठीक है। थर्ड UKPSC-AE का एग्जाम जो उत्तराखंड वाले बच्चे हैं। फोर्थ UKPSC-JE का exam. Fifth J triple S C JE का एग्जाम। और बताएं बच्चों और किस किस एग्जाम के लिए आप लोग तैयारी कर रहे हैं। Sixth UP R V N L, UP R V U N L JE का एग्जाम, ठीक है। ये हमारे पास कुछ एग्जाम्स हैं, ठीक है ना। और एग्जाम बताएं आप लोग जिसके लिए आप लोग तैयारी कर रहे हैं, ताकि उसके हिसाब से सब एग्जाम्स के हिसाब से मैं आज जो है यहाँ पे चीजें प्लान कर सकूं। बताएं बच्चों, और किसी का कोई अपने स्टेट का और कोई एग्जाम हो, क्योंकि स्टेट ही एग्जाम है, सेंट्रल एग्जाम तो फिलहाल सब बंद ही है, स्टेट एग्जाम से अवेलेबल है। आरआरबी जेई का भी नहीं कहते, अभी फिलहाल उनकी बात कर रहे हैं हम जिनके नोटिफिकेशन ऑलरेडी आ चुके हैं, फॉर्म भरे जा रहे हैं। भाई प्रज्ञा सोनी जी, आपको मैंने बताया था ना, तुम लोगों ने मेल अभी तक किया क्यों नहीं है? मेल मैंने करने को बोला था, लेकिन मैंने कहा था ट्वीट के लिए जो है बच्चे लिंक बनाए और भेजे। एक बच्चे ने बना के भेजा तो है, लेकिन मुझे थोड़ा सा वो इफेक्टिव कम लग रहा है, ठीक है ना। भले ही मैं उसे रिट्वीट कर देता हूँ, लेकिन थोड़ा सा और ट्वीट्स कर सकते थे आप लोग टैग करके। मैंने बोला था ना कि हमारा ट्वीट करने से तो उतना फायदा नहीं है, हमारा ट्वीट में तो फॉलोवर ही इतने कम है, लेकिन यह कि आप लोग ट्वीट करते हैं तो उसको रिट्वीट रिट्वीट मैं कर सकता हूँ, क्योंकि आप लोग कई सारे नॉन टैग ग्रुप से भी जुड़े रहते हैं, तो वहां से आप ट्वीट करवा सकते हैं। हाँ, और एग्जाम बोलो बच्चों। T A D C, T A D C भी क्या ही बोले, बस चलो लिख देते हैं। T S D C J exam, इतना छोटा ये एग्जाम था जितना लंबा इन्होंने खींच दिया। 800 लोगों का मात्र एग्जाम लेना था, वो भी ढंग से नहीं हो पाया अभी तक। और बोले राजस्थान जेई का भी कोई निकला है क्या अभी? सुनने में आ रहा है राजस्थान जेई, ओके राजस्थान जेई। और बताओ बच्चों, एक मैंने कहीं और भी देखा था और कोई एग्जाम, एक मैं देख रहा था बच्चा लिख रहा था कि जे के एस एस बी जेई दोबारा आने वाला है।
हम्म जे के S S C Jammu Kashmir वाला दोबारा फॉर्म आ रहे हैं क्या, उसका भी मैं कुछ सुन रहा था। और एक आपका यू के ट्रिपल एस सी जेई भी है, उसको भी लिख लेते हैं हम लोग यहाँ पे, यू के ट्रिपल एस सी जेई, ये भी हमारे कुछ एग्जाम हैं। तो लगभग लगभग लाइन अप देखे बच्चों यहाँ पे तो ये नौ एग्जाम्स हमारे पास हैं। यूपी पुलिस भी है बच्चों, लेकिन मेरे को लगता है वो पूरा उसका सिलेबस पैटर्न वगैरह क्या दिया हुआ अभी मैंने देखा नहीं, ठीक है ना, वो नॉन टेक ही बेस्ड होगा। राजस्थान जेई में ओके, झारखंड SSC JE लिख दिया बच्चे, ये झारखंड वाला ही है फिफ्थ नंबर का, ठीक है ना। तो लगभग लगभग यही एग्जाम है, है ना। तो लगभग हम देखें तो ये नौ एग्जाम्स हैं। और अगर हम इसके स्केड्यूल को देखें तो UPSSC-AE की तो डेट्स अगर हम बात करें तो डेट्स हमारे पास क्या-क्या हैं, तो अगर हम बात करें डेट्स की तो डेट्स के बारे में बताएँ जरा। UPSSC-AE जो है, यहाँ बच्चों ये सेशन आप लोगों के लिए हो रहा है, मतलब हमारे अपने डिस्कशन के लिए हो रहा है, ठीक है ना। तो हम पूरा यहाँ पे डिस्कस डिस्कस करके ये निष्कर्ष निकालेंगे कि कल से हम लोग किस चीज पे आगे बढ़ेंगे, ठीक है ना, ताकि मैं उसी हिसाब से चीजें प्लान करूँ, लेके चलूं। ऐसा ना रहे ना कि बस खाना पूर्ति से हम कुछ चलाते रहें, आप लोग देखते रहें, वो मजा नहीं आता, ठीक है। तो यहाँ पे ये सारे नौ से दस एग्जाम है बच्चों हमारे जो पूरे पूरे आपके इंतजार पे हैं। तो UPSSC-AE की अगर हम बात करें बच्चों तो इसकी डेट हमारी एक्सपेक्टेड क्या है अभी, सत्रह अप्रैल है ना, सत्रह अप्रैल इसकी डेट है। जो नेक्स्ट एक्सपेक्टेड डेट है वो सत्रह अप्रैल दो हज़ार बाईस है। अगर UPSSSC-JE की बात करें तो इसकी डेट अभी आज ही आई है, that is called three April, तीन अप्रैल दो हज़ार बाईस है। अगर हम UKPSC-AE की बात करें तो इसकी कोई डेट नहीं है, लेकिन इसकी जो है वो आफ्टर मार्च ही होगी, लेकिन हम मान के चलें लगभग लगभग अप्रैल में ही ये एग्जाम होएगा, ठीक है ना। अप्रैल बोलो या मार्च बोल दो आप, क्योंकि जो लास्ट अंदाजन हमें डेट मिली थी कहीं से वो लगभग लगभग मार्च के आसपास थी, तो मैं ये समझूं लास्ट ऑफ मार्च और अप्रैल के आसपास ही ये डेट रहने वाली है। तो ये समझ लीजिए मार्च और अप्रैल के बीच ये डेट रहने वाली है। अगर हम UKPSC-JE की बात करें तो ये भी जो है वो अप्रैल के बाद ही एग्जाम होगा, तो अप्रैल से मई के आसपास या उससे भी लेट जा सकता है, ये डेट रहने वाली है, ठीक है। अगर हम जे ट्रिपल एस सी जेई की बात करें तो मतलब झारखंड वाले का एग्जाम कब है, उसकी डेट दी है क्या? डेट तो नहीं दी थी मेरे ख्याल से, अभी तो फॉर्म ही भरे जाने हैं, मार्च तक तो प्रोसेस ही निपटेगा ये पूरा, है ना। फॉर्म वॉर्म का मार्च तक प्रोसेस निपटेगा, तो मतलब कहीं ना कहीं एग्जाम जो है वो मई के बाद ही होने वाला है, ठीक है। तो ये मान के चलें, क्योंकि मार्च तक तो इसकी पेमेंट का ही डेट है, लास्ट पेमेंट करने की डेट ही झारखंड वाले की जो है वो लास्ट लास्ट तक है, ठीक है ना। उसके बाद बात करें, हाँ SSC JE भी डाल देते भैया, उसकी भी तो डेट क्लियर ही है, SSC JE वो भी लिख देता हूं मैं इस लिस्ट में।
ठीक है, क्योंकि आरआरबी जेई का तो कुछ नहीं पता ना, लेकिन SSC JE की कहीं ना कहीं एक्सपेक्टेड डेट तो है ही। हाँ, जे ट्रिपल एस सी बच्चों 2023 में भी पता नहीं कब होगा, खैर ये नहीं कह सकते, लेकिन मार्च तक तो फॉर्म भरे ही जाना है, तो इसलिए मैं उसके हिसाब से अपनी प्लानिंग बता रहा हूँ। यूपी आरएनएल जेई की बात करें तो ये भी सेम वही है, मार्च के बाद ही होगा पेपर, है ना, क्योंकि मार्च तक इसका भी सेम डेट वाला सिलसिला है। तो यहाँ पे बात करें तो ये भी आफ्टर मई जून ही जाएगा, तो मैं कहूँगा आफ्टर जून जुलाई इसकी बोल सकता हूँ मैं, लगभग डेट जो है वो रह सकती है। ठीक है, बट जैसे यूपी थोड़ा फास्ट फास्ट पेपर करा रहा है तो ये मई जून भी हो सकता है, पर चलो कोई बात नहीं। टीएडीसी पता नहीं कब होगा, इस एग्जाम के बारे में कुछ भी कहना खतरनाक है कि कुछ नहीं पता कब होगा, क्योंकि एक बार करा चुके हैं, ढंग से नहीं हुआ, कुछ नहीं कह सकते, इनफाइनाइट डाल देते हैं। राजस्थान जेई तो अभी तो मुझे पता नहीं इसके नोटिफिकेशन वगैरह में क्या है, ठीक है ना, लेकिन अगर जो भी नोटिफिकेशन अगर अभी आया है और अभी फॉर्म भरे जा रहे हैं। सर एनपीसीआईएल को 10 दिन बचे हैं, प्लीज़ इसका भी कुछ करिए, 30 जनवरी को पेपर है। चलो अगर एनपीसीआईएल बच्चों हो पाया, इसको मैं अलग लिख लेता हूँ अभी, एनपीसीआईएल अगर हो पाया बच्चों, वैसे अलग से कुछ करने की जरूरत है नहीं, 30 जनवरी को पेपर है ना आपका, तो अगर ये पेपर हो भी रहा होगा तो इसके लिए कुछ अलग से क्या करें बच्चों। एनपीसीआईएल सभी बच्चों ने ऐसे ही सेशन जो देखे हैं उन्हीं से निकाला हुआ है, ठीक है ना, तो अलग से कुछ करने का जरूरत नहीं है, ठीक है। आईटीआई इंस्ट्रक्टर उत्तराखंड, ये इसका क्या डिटेल है इसका भी मैंने नहीं देखा है, लिख लेता हूं मैं, आईटीआई इंस्ट्रक्टर। चलो खैर, क्योंकि मैं ये सभी एग्जाम का बच्चों ध्यान में रखते ही चलूंगा, जितने भी ये टोटल एग्जाम है आपके, लगभग mechanical की पोस्ट जहां जहां है, लगभग ये 11 एग्जाम हम लोग देख रहे हैं अपने सामने, ठीक है। एक बच्चों ने एक और एग्जाम सजेस्ट किया है यहाँ पे डी ट्रिपल एस बी, ठीक है, जिसको मैंने अभी तक काउंट नहीं किया है, अगर ये भी है तो इसको भी लिख लेते हैं डी ट्रिपल एस बी, ये भी जेई लेवल का ही होता है शायद, ठीक है ना। तो ये है बच्चों हमारे पास। अब राजस्थान जेई की बच्चे आराम से ठंडे दिमाग सोचो, बहुत ज्यादा बावलापन मत करो, ठीक है, आ, समझ आ रही बात, बहुत ज्यादा परेशान मत हो, मतलब ऐसे मत करो उतावलापन, फटाफट बैच लाओ सर, बैच बैच लाओ जल्दी, इसका बैच लाओ उसका बैच लाओ। अरे बच्चे आप लोगों ने बहुत कुछ पढ़ लिया है ऑलरेडी, ठीक है ना, कहीं भी उतावलापन मत दिखाओ। अभी मैं एक बहुत अच्छी न्यूज़ भी पढ़ रहा था कि अब धीरे धीरे एजुकेशन जो है वो बहुत ज़्यादा ऑनलाइन होती जा रही है, तो ए आई सी टी की कुछ गाइडलाइंस भी आई है ऑनलाइन एजुकेशन को लेके कि भाई कोई भी कोई ऐसा एडवर्टीजमेंट प्रकाशित ना करे अपना कि भैया यहाँ पे जो है वो ये हो जाएगा, वो मिल जाएगा, ऐसा हो जाएगा, ठीक है ना, ताकि कि लोग जो स्टूडेंट्स हैं उनको बेवकूफ़ ना बनाया जा सके। तो अच्छी चीज़ें हैं, ज़रूरी है कि लोग प्रकाशन एडवर्टाइजमेंट करें तो सोच समझ के करें, चीज़ों को एक जिम्मेदारी के साथ करें। तो वही मैंने कहा आपको भी थोड़ा सा संयम से, हम इसलिए तो सेशन लेके बैठे हैं। बहुत ज़्यादा जल्दबाजी अगर हम मचाएँगे कि ये बैच वो बैच वो बैच, हम पोर्टल में पेड में वही बैच लाएँगे बच्चों जो बहुत ज़रूरी हमें पता है कि वो यूट्यूब में पॉसिबल नहीं हो पाएगा, और जो चीज़ तैयारी हमारी यूट्यूब में पॉसिबल हो सकती है उसको यूट्यूब के माध्यम से करेंगे, है ना। इस तरह से हम लोग मैच बिठा के चलेंगे। क्लियर है? ठीक है, कोई बात नहीं, मैं थोड़ा सा उनको भी, ठीक है, ये देख के चलो। ऐसे ही राजस्थान जेई का बच्चों अभी मैंने देखा नहीं है क्या नोटिफिकेशन है, लेकिन लगभग डेट अगर अभी फॉर्म है तो डेट लगभग आफ्टर फ्यू मंथ्स ही होगा, तो मतलब ये कहीं ना कहीं कॉमन फ्यू मंथ्स दूर ही रहने वाला है, मतलब आफ्टर जून जुलाई ही रहने वाला है पेपर, है ना। उससे जल्दी तो क्या होगा। बाकी अगर आपको कुछ करेक्शन मिले मेरी डेट्स में, क्योंकि ये मैं एक्सपेक्टेड डेट्स बता रहा हूँ अपने हिसाब से, ठीक है ना, अगर आपको कुछ करेक्शन मिलेगा तो ठीक है ना, तो बताइएगा। डीएसएसबी में mechanical की पोस्ट नहीं है भाई, मैंने नहीं देखा डीएसएसबी, क्योंकि मेरे को इतना पता है कि उसमें जेई की पोस्ट है, लेकिन mechanical है या नहीं है ये नहीं कह सकता मैं, मैंने नहीं देखा। ये आईटीआई इंस्ट्रक्टर का मुझे नहीं पता, डीएसएसबी का भी मैंने कुछ नहीं देखा, और राजस्थान जेई का मैंने कुछ नहीं देखा, बाकी सब मुझे पता है। ये तीन पोस्ट है जिनका मैंने अभी तक कुछ नहीं देखा है जानकारी, ये आप लोगों के बोलने पे लिख रहा हूँ मैं यहाँ पे। सेम यूके ट्रिपल एस सी है बच्चों, ये थोड़ा सा मुझे उम्मीद थी कि ये पेपर जो है वो जल्दी हो सकता है, ठीक है ना, तो शायद ये पेपर भी अप्रैल में हो जाए। SSC JE सबको पता है 2023 में ही अब होना है, तो ये सब तो 22 वाले पेपर हैं, है ना, ये सब तो 22 वाले ही पेपर हैं, लेकिन बाकी सब जो है 2022 में ही हम एक्सपेक्टेड कर रहे हैं, लेकिन ये 2023 में होना है, ठीक है। सेम विद इंस्ट्रक्टर यूके, इसका भी अभी मुझे कुछ पता नहीं, जब यह 2022 में ही उम्मीद है होने की। नाउ अब देखो बच्चों, अब अगर मैं यहाँ पे सिलेबस की बात करूँ, ठीक है, तो कौन-कौन से ऐसे एग्जाम हैं जिसमें हमारा कोर सिलेबस आएगा, कोर सिलेबस, और एक होता है हमारा, ठीक है, डिफरेंट सिलेबस, जो लीग से हट के सिलेबस रहेगा, ठीक है, डिफरेंट सिलेबस। तो ऐसे हमारे कुछ एग्जाम्स हैं जिसमें कोर सिलेबस ही आपको पूछा जाना है। ध्यान समझिएगा बच्चों, ये एनालिसिस जो मैं आपको बता रहा हूँ ना चीजें, ये बहुत चीजें क्लियर कर देगा एक mechanical वाले को, ठीक है ना, कि क्या करना है क्या नहीं करना है।
ठीक है शेख कामिल जी, देखो आप, आप अकेले तो नहीं है जिनका मूड खराब है, या कोई अकेला तो नहीं है क्या होने वाला है, ठीक है, सबके लिए ही सेम दिक्कत है बच्चे, कोई चीज़ ऐसी नहीं यहाँ कोई इस तरह भाई जिसका समझ लो सब कुछ हो किसी के पास, तो वो फिर यहाँ इस चैनल पे या इस यूट्यूब में अपना टाइम ख़राब करेगा ही क्यों। सभी यहाँ ज़रूरतमंद हैं, है ना, तो सभी एक दूसरे पर डिपेंडेंट हैं। हम इकट्ठे इसीलिए हैं कि चीज़ें हम कैसे करें क्या करें, है ना, उसको डिसाइड करने के लिए। ठीक, चलो तो मैं, मैं मेरे साथ कोई अभी टीम तो है नहीं कि मैं प्लानिंग करूँ या कैसे करूँ, मेरी प्लानिंग आप लोगों के साथ ही हो रही है, ठीक है ना। यही सब मैं बैठ के मीटिंग रखता, जैसे सभी इंस्टीट्यूशनों में होता भी होगा, प्रॉपर मीटिंग रखता, उस मीटिंग में अपनी फैकल्टीज बुलाता, उन फैकल्टीज से डिस्कस करता कि कौन-कौन से हमें पेड रखने हैं, क्या फ़ायदा होगा, कहाँ से कितना हमें कैसे हो सकता है, कौन से यूट्यूब में चलाने हैं, कहाँ से सब्सक्राइबर आएँगे, ठीक है ना। मैं ओपनली आप लोगों के साथ डिस्कस करना चाह रहा हूँ हर चीज़। टीम को पता भी नहीं है कि कोई वीडियो है यहाँ मैं ले रहा हूँ लाइव, समझ रहे ना, क्योंकि यहाँ कोई फैकल्टीज़ की भीड़ तो है नहीं, जो भी हूँ मैं ही हूँ, ठीक है। उसके अलावा बाकी सब लोग हैं वो हमारे कंटेंट वंटेंट इन चीज़ों पे काम करते हैं, मतलब वो बैकबोन है इस चीज़ की, लेकिन वो बैकबोन हमेशा क्या होगी ना, सामने से तो नहीं दिखेगी। तो यहाँ पे इसीलिए आप लोगों को पार्टिसिपेट करना जरूरी है बच्चों कि आप किस तरह कैसे करना चाह रहे हैं, उसमें क्या-क्या पॉसिबल हो पाएगा फिर वो मैं बताऊँगा, है ना। समझ आ रही बात? ठीक है। तो यहाँ पे कोर्स सिलेबस की अगर हम बात करें बच्चों, तो कोर्स सिलेबस को अगर मैं देखूँ, एक सेकेंड जरा यहाँ पे हम कलर चूज कर लेते हैं। अब मैं कोर्स सिलेबस की बात करूँ तो कोर्स सिलेबस हमारा किन किन एग्जाम में आने वाला है भाई। UPPSC-AE में एक कोर्स सिलेबस देखा जाता है, ठीक है, लेकिन साथ में जो है वो डिफरेंट सिलेबस भी रहता है। डिफरेंट सिलेबस में मेरा कहने का मतलब है, जैसे कि हम बात करते हैं डिफरेंट सिलेबस से मेरा कहने का तात्पर्य है कि जैसे इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग को मैं बोलूं, ठीक है, ईडी को मैं बोलूं, ठीक है, जैसे कि मैं, अ, आपका मैकाट्रॉनिक्स बोलूं, ठीक है, जैसे मैं रोबोटिक्स बोलूं, ऐसे कोई भी सब्जेक्ट, ये सब नहीं कह रहा हूं, ऐसे कोई भी रोबोटिक्स बोलूं, जैसे मैं कैड कैम बोलूं, जैसे मैं सीएनसी डीएनसी बोलूं, है ना, ये कुछ सब्जेक्ट्स है, ऑटो कैड बोलूं, ठीक है, ये कुछ टॉपिक्स हैं जो मेरे डिफरेंट आउट ऑफ सिलेबस में आ जाते हैं। इंडस्ट्री इंजीनियरिंग को भी नहीं डालना चाहिए वैसे यहाँ, इंडस्ट्री इंजीनियरिंग में हमारा कहीं ना कहीं कोर में ही आता है, बट इंडस्ट्री इंजीनियरिंग के सारे टॉपिक्स कोर में नहीं होते हैं। कुछ टॉपिक्स जो है वो, जैसे इसको मैं हटा के यहाँ पे मैं इंडस्ट्री इंजीनियरिंग को हटा देता हूँ, इंडस्ट्री इंजीनियरिंग को कोर में रखते हैं, ठीक है। और कोर में हमारे आ जाते हैं जो हम जनरली सब जानते ही हैं कि हमारे जो हो गए, जैसे सोम हो गया, टोम हो गया, एमडी हो गया, ठीक है, एफएम हो गया, एचएम हो गया, बेसिक थर्मल हो गया, आरएसी हो गया, पावर प्लांट इंजीनियरिंग हो गया, आईसी इंजन हो गया, एचएमटी हो गया, ठीक है, और कौन से बच्चे बताओ, मटेरियल साइंस हो गया, कास्टिंग हो गया, वेल्डिंग हो गया, फॉर्मिंग हो गया, मेटल कटिंग हो गया, ठीक है ना। ये कुछ सब्जेक्ट्स हैं हमारे जो हमारे कोर सब्जेक्ट्स में आ जाते हैं, है ना। ले लिए मैंने लगभग सभी कोर सब्जेक्ट्स हमारे, तो ये कोर सब्जेक्ट्स में आते हैं बच्चों। तो ये सिलेबस तो देखो लगभग लगभग अगर आप उधर से लेकर नीचे तक सभी एग्जाम्स देखोगे तो ये कोर सिलेबस तो सभी में है, ठीक है। तो ये कोर सिलेबस की मेरे हिसाब से टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। इसमें मैं एक और जोड़ता हूँ, मेजरमेंट एंड मेट्रोलॉजी, ये भी सब में नहीं आता है, ठीक है। तो industrial engineering and measurement and metrology MMC, ये दो स्पेशल हैं थोड़े से, क्योंकि ये भी हर एग्जाम में नहीं पढ़ना होते हैं, लेकिन कोर में ही आते हैं फिर भी ये, ठीक है। <clears throat> नाउ अब देखिए यहाँ पे अगर हम UPPSC-AE की बात करें बच्चों, UPSSSC_JE की बात करें, तो कोर सब्जेक्ट हमारे जो लगभग जो है वो ऐसा कोई एग्जाम नहीं है जिसमें कोर सब्जेक्ट्स ना आ रहा हो, मतलब ये पूरा पूरा पोर्शन जो है वो इन सभी एग्जाम में आएगा। तो कहने की बात यह है, इन सबको पढ़ने के लिए आपके पास क्विकली अगर आप पढ़ रहे हैं शॉर्ट में तो आपके पास यूट्यूब के सेशन है, और अगर आप फुल डिटेल में पढ़ रहे हैं ये सब चीजें, फुल डिटेल में मतलब इतना डिटेल में कि ये समझ लीजिए आपको पावर प्लांट इंजीनियरिंग में solar energy, solar power plant, tidal power plant, ये सब भी आपको करवाया गया है फुल डिटेल में पोर्टल में। जनरली ये सब चीजों पे कंसेप्ट पे नहीं करवाया जाता, लेकिन एई के सिलेबस में था तो इसलिए हमने पोर्टल में करवाया हुआ है ये सब टॉपिक भी। तो यहाँ मतलब फुल डिटेल में है आपके पास पोर्टल में या ऐप में आप कह सकते हैं, ठीक है, पोर्टल या ऐप में। क्लियर है। तो मतलब हमारे पास अगर हम देखें तो हमारे पास जो है वो UPPSC-AE, हमारे पास जो है वो UPPSC-AE के लिए भी Paid Course Available है, ठीक है, इसके लिए भी हमारे पास Paid Course Available है, ठीक है, और UKPSC-AE के लिए भी हमारे पास Paid Course Available है। तो इन दोनों के लिए हमारे पास जो है वो पोर्टल में कोर्सेज अवेलेबल है। तो मतलब इन दोनों को हमें कहीं से भी किसी और तरीके से करवाने की जरूरत नहीं है। लेकिन वही है, देखो बच्चों, आपको बोले बिगर में कुछ काम अपने आप कर देता हूं। जैसे कि मुझे पता है कि मैकाट्रॉनिक्स किसी ने कभी भी नहीं पढ़ा था, ठीक है ना, लेकिन मेरा मन था कि सब लोग उसे पढ़े, जबकि मैकाट्रॉनिक्स मैंने पोर्टल में करवाने की सोची थी, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है मैंने एक फैकल्टी बुलाई है तो उनको पे भी करना है, ठीक है ना। तो इसलिए मैकाट्रॉनिक्स मैंने सबके लिए यूट्यूब में ऑन रखी बच्चों, ठीक है ना। इसको मैंने पेड में, जबकि वो पेड सेशंस हैं सारे, ठीक है ना, उसमें एक एक सेशन का हमको पेड ही करना पड़ेगा, तो वो सारे पेड सेशन है, लेकिन वो यूट्यूब में करवाए गए ताकि मैक्सिमम सभी बच्चे उसको देख पाए, भले ही सबने देखे नहीं है क्योंकि फ्री मिल गया ना, लेकिन कोशिश यही थी कि सब देख पाए। और इतने शॉर्ट तरीके से करवाया पूरा सिलेबस कि 5 से 6 सेशन में ये पूरा सिलेबस कंप्लीट हुआ। अब जल्दी सर इसके ऑब्जेक्टिव सेशन लेंगे एक, ठीक है ना, वो तो मैंने डेट खिसक गई तो मैंने उनको वापस भेजा एक दिन, मतलब वो लेने भी आ गए थे ऑब्जेक्टिव सेशन, लेकिन मैंने वापस भेजा, मैंने कहा एक दो दिन बात करते हैं सर, जब तक बच्चे सारे सेशन देख लें। तो बच्चों जितना मेकाट्रॉनिक्स में यूट्यूब में डाला गया है, आपके इंजीनियरिंग सर्विसेज के सारे क्वेश्चन उससे हो जाएँगे, ये आप मान के चलिए। लेकिन आप उसे पढ़े एक बार ध्यान से जिनका एई का पेपर है, क्योंकि इसी सिलेबस में बस ये मेकाट्रॉनिक्स है हमारे और किसी में नहीं है, ठीक है। जिनका ये UPSSC-AE का सिलेबस है बस उसी में मेकाट्रॉनिक्स है। तो प्लीज आप लोग ये सारे सेशन इसके अच्छे से देख लीजिए, उसके बाद मैं सर के साथ लाइव ऑब्जेक्टिव सेशन आपका करवाऊंगा और वहां से जो है इसी अगले हफ्ते ही करवा देंगे, और वहां से जो है आप आराम से सारे क्वेश्चन देखना, प-, 40-50 क्वेश्चन है वो मेकाट्रॉनिक्स के जो इंजीनियरिंग सर्विसेज में आए हुए हैं, आप सभी आंसर आराम से कर पाएंगे। क्लियर है, समझ आ रही है बात? ठीक है। लेकिन वही है कि अगर आप सेशन नहीं देखोगे उस पेड, तो मेरा वो पेड कर का फ्री में देने का भी कोई फायदा नहीं है, ठीक है। तो पहली बात ये, ठीक ना। रोबोटिक्स मैंने ऑलरेडी यूट्यूब में करवा रखा है बच्चों आपको ऑलरेडी, अगर आप रोबोटिक्स देखोगे तो रोबोटिक्स ऑलरेडी यूट्यूब में करवा रखा है, उसके ऑब्जेक्टिव सेशन भी करवा रखे हैं, ठीक है ना। तो ये मेकाट्रॉनिक्स रोबोटिक्स पूरा पूरा समझ लीजिए यूट्यूब में अवेलेबल है। तो चाहे वो पेड का भी बच्चा हो पोर्टल वाला, उसको भी मैं कहूंगा कि वो यहां से सेशन को आराम से देख सकता है, ठीक है ना। बाकी वो टेस्ट सीरीज वगैरह में क्वेश्चन तो उसके देखे ही होंगे यूट्यूब में मेकाट्रॉनिक्स वगैरह के, ठीक है ना। क्लियर है ना। अब बात है हमारे पास यहाँ पे, तो कोर सेक्शन तो मैंने कहा आप यूट्यूब से करें चाहे पोर्टल या ऐप से करें, दोनों में बस यही फर्क है। तो जो पहली बार तैयारी कर रहा है या फर्स्ट टाइम कोचिंग कर रहा है तो उसको तो मैं यही सलाह दूंगा कि वो पोर्टल और ऐप से अच्छे से नोट्स बनाए चीजों के। लेकिन जो, अ, पहले कर चुका है, दोबारा इन्वेस्ट नहीं करना चाहता और करना भी नहीं चाहिए, वो यूट्यूब में जो है पूरा फोकस करके आराम से कर सकता है। विष्णु सर की भी तबीयत खराब है बच्चे, इसीलिए वो आगे के सेशन अभी उन्होंने नहीं लिए, नहीं तो वो डेली सेशन ले रहे थे, लेकिन वो भी बिल्कुल आउट हो रखे हैं, ठीक है ना। अभी फ़ोन में मेरी बात हुई थी तो उनका भी बस ठंड लग लग के हाल ख़राब है। तो वही मैंने कहा पूरी टीम को प्रॉब्लम हुई है तो उस वजह से सभी को ऑफ कर दिया है ताकि ये प्रॉब्लम और ना बढ़े। तो अभी फ़िलहाल मेरा भी यही है कि घर है इसीलिए आप लोगों के साथ मैं अवेलेबल रह पा रहा हूँ आराम से, नहीं तो बस ये है कि यहाँ रजाई से निकला, आप लोगों के साथ लाइव आया, वापस रजाई के अंदर, ये वाला हाल हो रखा है। बट चलो कोई बात नहीं, तबीयत ऐसे ही रहेगा बच्चों, चाहे हम हो आप हो, ये तबीयत तो सबके साथ दिक्कत करेगी करेगी। और मुझे लगता है कि सबसे बड़ा जो लड़ना है हमें इस टाइम पे अपनी हेल्थ से ही है, ठीक है ना, नहीं तो हम तो कहीं भी नहीं जाते थे। क्लियर है?
क्लियर है नाउ, समझे? तो यहाँ पे समझिए बच्चों आप, तो हमारे पास कोर सब्जेक्ट प्रॉब्लम नहीं है, मतलब आप सोम भी कर लेंगे, टोम भी कर लेंगे, MD, FM, HM, basic thermo, RAC, PPE, IC engine, HMT, MS, casting, welding, forming, metal cutting, industry engineering, MMC, इसमें किसी को भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। ठीक है। एक्सपेक्टेड Exams बच्चों जो भी है आरआरबी जेई वाला या कोई भी, अगर आरआरबी जेई की भी आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप पोर्टल या ऐप दोनों से कर सकते हैं बच्चों। फुल कोर्स में आराम से आप उसका सिलेबस फॉलो कर सकते हैं, वहां लगभग आपकी सब तैयारी हो जाएगी। क्योंकि आरआरबी जेई में एक पोर्शन आता है थोड़ा सा अलग टाइप का, वो वर्कशॉप टेक्नोलॉजी भी अब एक सब्जेक्ट आ गया है, ये भी मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ, वर्कशॉप टेक्नोलॉजी, ये भी हमारा एडिशनल सब्जेक्ट्स में आता है एक, ठीक है, जो इनमें से सब Exams में नहीं है, लेकिन वर्कशॉप टेक्नोलॉजी को अगर हम देखें तो ये हमारे एक ही एग्जाम में सिलेबस में पूछा गया है, वो है UKPSC JE में, ठीक है। बाकी Exams में कम पूछा जाता है, वर्कशॉप टेक्नोलॉजी UKPSC JE में बहुत ज्यादा जो है वो पूछा जाता है। तो ऐसे में UKPSC JE के लिए बच्चों वर्कशॉप टेक्नोलॉजी ऑलरेडी चल रहा है, चौदह लेक्चर्स हो चुके हैं, ठीक है ना। मैं चाहूं तो आपको एक झलक दिखा भी सकता हूं, देखिए जिन बच्चों ने अभी तक नहीं देखा है वो देख भी सकते हैं। वर्कशॉप टेक्नोलॉजी के सेशंस जो हैं वो बहुत अच्छे से अभी तक हुए हैं, तो चौदह सेशंस अभी तक हो चुके हैं, जिसमें आप देख सकते हैं। देखिए बेसिक शॉप्स, एक सेकंड ये बच्चे का लॉग आउट करना पड़ेगा मुझे, एक सेकंड, एक सेकंड बच्चों, हाँ कोई पासवर्ड तो कम से कम छुपा के डालना पड़ेगा। चलिए खैर दिख रहा है ना, ठीक है। तो वर्कशॉप टेक्नोलॉजी में यहाँ पे कुछ सेशन हम लोगों ने प्रॉपर लिए हैं, जिसमें आप देख सकते हैं वर्कशॉप टेक्नोलॉजी, ये रहा देखो वर्कशॉप टेक्नोलॉजी। तो अभी इसमें लेक्चर चल रहे हैं बच्चों, अभी कम से कम इसमें बीस के आसपास लेक्चर होंगे, जिसमें से चौदह लेक्चर ये हो चुके हैं। तो विद ऑब्जेक्टिव्स ये सारे सेशन कराए जा रहे हैं। देखिए कारपेंट्री, कारपेंट्री, कारपेंट्री के एमसीक्यू, फाउंड्री शॉप, ये सब आपको यहाँ देखने को मिलेगा। कंप्लीट कंप्लीट सेशन जो है वो यहाँ पे करवाए गए हैं प्रॉपर, ठीक है ना। तो ये सारे सेशन प्रॉपर नोट्स के साथ यहाँ पे करवाया जा रहा है वर्कशॉप टेक्नोलॉजी पे, तो ये कंप्लीट आप देख सकते हैं हर चीज़। क्लियर है? तो मेरा कहने का मतलब ये है सिर्फ कि वर्कशॉप टेक्नोलॉजी अगर किसी के भी सेशन में आ रहा है, कहीं पर पूछा जा रहा है, तो वो बता दीजिएगा बच्चों, हम लोग इस सेशन को जो है पूरा होते ही सबको देने की कोशिश करेंगे, क्योंकि जितना ज़्यादा पढ़ लें आप उतना बेटर है। ठीक है ना, समझ आ गई बात। पोर्टल का सारा वीडियो बच्चों सफिशिएंट है, वो, वो सारे एग्जाम कवर करता है वहाँ पे। मैंने बोला ना आपको, जैसे फिटिंग शॉप में देखो कितने सारे सेशंस हैं, पेंटिंग शॉप है आपका, फाउंड्री शॉप है, तो दुनिया भर के यहाँ पे वर्कशॉप टेक्नोलॉजी में प्रॉपर जो कहीं सिलेबस कवर नहीं होता है वो प्रॉपर सब कवर कराया गया है। ठीक है ना, चाहे वो फाउंड्री शॉप हो, कोई भी शॉप हो, जितना, और वो भी बिल्कुल एग्जैक्टली उतना बताया गया है जितना आपके पेपर के लिए इंपॉर्टेंट है, नहीं तो वर्कशॉप टेक्नोलॉजी में फालतू चीज़ें बहुत हैं। क्लियर है? तो मेरा कहने का सिर्फ तात्पर्य सिर्फ इतना है कि इस चीज़ को आप निश्चिंत रहिए कि किसी को भी वर्कशॉप टेक्नोलॉजी जैसा करना है तो वो यहाँ पे आराम से कर सकता है। और जैसे ये सेशन 20 लेक्चर का पूरा होगा तो फिर जो है ये सेशंस भी आप लोगों को आराम से प्रोवाइड करा दिया जाएगा। ठीक है, मतलब फ्री नहीं, ऑब्वियस सी बात है, मेहनत गई है, तो जैसा भी होगा, जैसे सेपरेट सेशन हम लोग देते हैं वैसे ही सेपरेटली वर्कशॉप टेक्नोलॉजी भी सेपरेटली प्रोवाइड कराया जाएगा। ठीक है, फिलहाल अभी नहीं, मतलब अभी उसकी चांसेस कम है, पहले वो पूरा हो जाए उसके बाद बात करेंगे, नहीं तो बाकी जिसको लेना है वो कोर्सेज में भी ले सकता है, फुल कोर्स में भी अवेलेबल है और UKPSC, तो इन दोनों में वर्कशॉप टेक्नोलॉजी जो है वो अवेलेबल है हमारे UKPSC JE वाले बैच में भी और फुल कोर्स वाले बैच में भी। ठीक है, समझ आई बात। नाउ अब दूसरी हम बात कर रहे हैं बच्चों यहाँ पे, ठीक है, कि कोर सब्जेक्ट्स में कोई दिक्कत नहीं है, तो इन सभी पेपर के लिए आपको यूपीआरएनएल भी हो चाहे जो भी हो, इन सब के लिए कोर सब्जेक्ट्स को पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे आते हैं हम डिफरेंट सिलेबस के हिसाब से। डिफरेंट सिलेबस में बच्चों देखो ये टॉपिक्स हैं हमारे कुछ, ठीक है, तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा एक दो टॉपिक और ऐड करना चाहूंगा। एक अगर हम झारखंड वाले पेपर को भी बोलें तो जनरल इंजीनियरिंग भी एक पोर्शन है जो काफी टफ पोर्शन पढ़ने वाला है बच्चों को। क्यों? <coughs> क्योंकि वहां पे पूरी सिविल इंजीनियरिंग, पूरी जितनी सिविल इंजीनियरिंग कंपटीशन में पूछी जाती है वो पूरी पूरी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, ठीक है, और mechanical इंजीनियरिंग। तो mechanical इंजीनियरिंग तो चलो हर कोई कर लेगा, यहाँ पे mechanical वाला तो कर ही लेगा, लेकिन सिविल और इलेक्ट्रिकल यहाँ पे पूरी जो है वो फंसी पड़ी है। ठीक है, लेकिन जैसा मैंने आपको बताया बच्चों कि झारखंड वालों के लिए अभी समय है, आप लोग अपने कोर्स सब्जेक्ट को कंप्लीट करिए, जनरल इंजीनियरिंग की जिम्मेदारी हम पे छोड़ दीजिए। ठीक है ना, जनरल इंजीनियरिंग की जिम्मेदारी हम पे छोड़ दीजिए। जनरल इंजीनियरिंग को जो है हमने सिंपल सा एक बैच निकाला है दो तरीके से, एक झारखंड SSC JE का भी जो है वो हमारे पास एक अलग से कोर्स भी निकाला था हमने, झारखंड SSC JE का भी, और एक जनरल इंजीनियरिंग का भी अलग से कोर्स निकाला है जो कि फरवरी में एक्टिवेट होगा, ठीक है। ले अभी भी सकते हैं आप, लेने के लिए अवेलेबल है वो, लेकिन उसमें क्लासेस जो है वो mechanical की रिवीजन तो डल जाएगा, लेकिन बाकी का रिवीजन जो है वो सिविल और इलेक्ट्रिकल वो फरवरी में डलेगा, ठीक है ना। तो जो भी बच्चा है उसके लिए हमने अलग से जनरल इंजीनियरिंग भी निकाला हुआ है कि जो पूरी प्रिपरेशन ऑलरेडी कर चुका है, सिर्फ जनरल इंजीनियरिंग में उसे दिक्कत है तो वो जनरल इंजीनियरिंग जो है वो वहां कर सकता है। बच्चे मैं उसे यूट्यूब में कराने की पूरी कोशिश करता कि जनरल इंजीनियरिंग यूट्यूब में करा दूं, लेकिन मेरे पास ऐसा कोई फैकल्टी नहीं मिला है मुझे जो फ्री में करा दे। भाई सीधी सी बात है, ऑब्वियस सी बात है, they have to earn some money, तो उनको भी कुछ ना कुछ पैसा चाहिए कराने के लिए। तो इसलिए सिविल के अगर ढंग की फैकल्टी कोई ऐसी चाहिए जो सिविल इंजीनियरिंग करवाए, तो उनसे मेरी बात हुई है, ठीक है ना। तो वो जो है वो सिविल इंजीनियरिंग यूट्यूब की जगह पे पोर्टल पे करवा देंगे, लेकिन बहुत ही मिनिमम कॉस्ट में हम लोग इसे करवाने की कोशिश करेंगे ताकि सिविल और इलेक्ट्रिकल दोनों की हमारी कॉस्ट जो है वो निकल जाए। तो जो भी हमारा सिलेबस होगा एक जनरल सिलेबस, ठीक है। तो इसलिए जनरल इंजीनियरिंग वाले ना घबराएं, उनके लिए प्रॉपर इंतजाम है फरवरी में, क्योंकि फरवरी में आपको mechanical पढ़ने की जरूरत तो है नहीं, सिविल और इलेक्ट्रिकल आपको करवा दिया जाएगा, ठीक है। क्लियर है, समझ आ रही बात? फैकल्टीज पढ़ाएंगे बच्चों, दूसरे फैकल्टीज पढ़ाएंगे सिविल इलेक्ट्रिकल, हम नहीं पढ़ाएंगे भाई, वो पूरा सिलेबस है सिविल का। ये मत सोचेंगे सिविल के कुछ टॉपिक दिए हुए हैं, वो सब्जेक्ट्स हैं पूरे। तो जैसे वही वाली बात है कि हमें कोई किसी इलेक्ट्रिकल वाले को तुम बोल दो कि एफएम पढ़ लेना, तो एफएम में वो क्या पढ़ लेगा, अब खुद से क्या पढ़ेगा और क्या छोड़ेगा, समझ रहे ना। ऐसे ही किसी को बोल दो इलेक्ट्रिकल वाले को कि जाके Theory Of Machines आपको पूछा जाना है पेपर में, तो Theory Of Machines में वो क्या पढ़ेगा और क्या छोड़ेगा, तो वही वाली बात है, ठीक है ना। क्लियर है? अब तो बच्चों ऐड कर ही देंगे ना सारे, अब क्यों टेंशन ले रहे हो कमल कार्की जी, अब तो आपके पास समय ही समय है, उस समय को यूटिलाइज करने के लिए तो इस सेशन को डिस्कस कर रहे हैं हम, ठीक है। तो मीन्स जनरल इंजीनियरिंग की भी समस्या खत्म है, ठीक है। तो इन एग्जाम्स की समस्याएं जो है वो खत्म है फिलहाल, ये एग्जाम, ये एग्जाम, ये एग्जाम, ठीक है, समझ आ रही बात, ये एग्जाम। अब समस्या है UPSSSC_JE, जिसकी हम ऑलरेडी प्रिपरेशन कर रहे थे, ठीक है। तो ये सेशंस हमारे बच्चों वही वाली बात है। तो मैं सोच रहा हूं, अब आप ये बताएं कि 15 सेशन हो चुके हैं, 10 सेशन और होने हैं, तो क्या अब ये सेशंस पेपर के नजदीक आने पे, मतलब पेपर के आखिरी महीने पे, जैसे कि अगर पेपर हमारा अप्रैल में है 3 अप्रैल को, तो मार्च में सेशंस को कराया जाए कंटिन्यू? मेरा तो विचार अब यही है, ठीक है। अभी जनरल इंजीनियरिंग में क्या क्या आएगा बच्चे वो मैं डिस्कस कर दूंगा अभी।
हाँ वो वो भी वो भी बिल्कुल। तो यहाँ पे बच्चों की एक तो डिमांड है, ठीक है, आपकी डिमांड के हिसाब से मैं अलग करूँगा, डिमांड्स यहाँ पे डिस्कस करेंगे हम लोग। तो आप लोगों की डिमांड जो है वो क्या क्या है on YouTube, demands on YouTube, इसको मैं यहाँ डिस्कस करूँगा कि क्या क्या हम यूट्यूब से कर सकते हैं, ठीक है। वो डिमांड मुझे बताइएगा और मैं उसके हिसाब से सेशन प्लान करूँगा, ठीक है। तो मेरे हिसाब से अभी जो UPSSSC_JE की हम प्रिपरेशन कर रहे थे उसको फिलहाल पॉज कर देते हैं, ठीक है, क्योंकि आपको ही पता है कि सिलेबस कोई बहुत टफ नहीं है, बहुत छोटा सा सिलेबस इसका था, ठीक है ना। जब आप कोर सब्जेक्ट पढ़ ही रहे होंगे किसी और पेपर के लिए भी तो ये ऑटोमेटिकली आपका तैयार हो ही रहा होगा, पूरा प्रोडक्शन उसमें नहीं है, ठीक है ना। तो इसलिए जो है इसको हम मार्च में वापस रिज्यूम करेंगे अब, ठीक है। तो 15 सेशन मैंने लिए हैं, इसके आज 16वां सेशन होना था, तो आगे के 15 सेशन या 10 सेशन या लाइव टेस्ट जो भी है वो अब मार्च में रिज्यूम करेंगे बच्चों, मार्च 2022 में, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखिएगा आप लोग, ये मार्च 2022 में रिज्यूम हो जाएगा वापस इसकी प्रैक्टिस सेशन यूट्यूब में। तो जैसे ही मार्च आएगा आप लोग मुझे याद दिला दें, याद क्या हो तो पता ही रहेगा, UPSSSC_JE के प्रैक्टिस सेशन को हम लोग 1 मार्च से वापस शुरू कर देंगे, ठीक है, या 15 मार्च से, ठीक है, क्लियर है। नाउ अब आते हैं बच्चों हम इधर वापस इधर, तो UPSSSC मतलब UPPSC-AE हमारा पेड में है कंप्लीट, UPSSSC_JE हमने कहा मार्च में रिज्यूम करेंगे। UKPSC-AE की अगर हम बात कर रहे हैं, ठीक है, UKPSC-AE की, तो यहाँ पे भी कोई घबराने की जरूरत नहीं है, सिलेबस पूरा का पूरा है, लेकिन सिर्फ एक है, UKPSC-AE वालों को इंडस्ट्री इंजीनियरिंग और अच्छे से करनी है बच्चों, तो वो धीरे धीरे सर डाल ही रहे हैं, अभी टाइम है तो वो डल जाएगा आपका पोर्टल में पूरा का पूरा इंडस्ट्री इंजीनियरिंग, ठीक है। UKPSC_JE एक्सीलेंट चल रहा है अपने हिसाब से, ठीक है ना। वहां पे जो बच्चे, अब बच्चों की ग्रोथ क्या होगी वो टेस्ट से पता चलेगी, तो उनके टेस्ट जो है वो आने वाले दिनों में हर-, बढ़ जाएंगे, लेकिन मेरे हिसाब से उनका जो सिलेबस कवरेज चल रहा है वो एक्सीलेंट चल रहा है। अगर बच्चा प्रॉपर सिलेबस को फॉलो करेगा तो बहुत अच्छे मार्क्स यहाँ सिलेक्शन ला सकता है। तो ये वाला अभी तक का बेस्ट पेड सेक्शन चल रहा है, ठीक है ना, और आगे भी चलता रहेगा। क्लियर है? बस भाई बच्चों को भरोसा दिखाना है मुझ पे और संयम बना के रखना है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। हाँ अमित चक्रवर्ती जी आपकी बात भी बिल्कुल सहमत हूं मैं, उस पर भी बात करते हैं अभी, ठीक है। झारखंड की बात है बच्चों, तो मैंने आपको बता ही दिया झारखंड की समस्या सिर्फ एक ही है, जनरल इंजीनियरिंग वाली, वो समस्या का मैंने सोल्यूशन दे दिया। अब आते हैं हमारे बहुत पुराने दुश्मनी जिनसे है, वो है UPRVUNL_JE की, ठीक है ना, UPRVNL_JE की, इससे तो बहुत पुरानी दुश्मनी है, ठीक है ना। अभी कैसे कैसे हमने इससे सिलेक्शन खदेड़ा है, तो अब आने वाली जो वैकेंसीज हैं, जो आई है वैकेंसीज, उसके लिए भी सिलेक्शन के लिए बच्चों हमारे पास हमें पता है कि कोर सिलेबस आप लोगों का मैंने ऑलरेडी अच्छे से तैयार करवा रखा था, ठीक है। लेकिन अब है यहां पे समस्या CAD CAM, CNC DNC, AutoCAD जैसे पोर्शन और इंजीनियरिंग ड्राइंग जैसे पोर्शन, ये कुछ पोर्शन है जो हमारे इसका सिलेबस मैंने डिस्कस किया था बच्चों, यूपीआरवीयूएनएल जेई के पास जो है वो आने वाले हैं, ठीक है। तो इसके लिए प्लान क्या रहेगा ये भी आपको देखना जरूरी है। तो देखिए यहां पे बच्चों CAD CAM, CNC DNC, AutoCAD और, अ, आपका इंजीनियरिंग ड्राइंग, ये कुछ पोर्शन है। इंजीनियरिंग ड्राइंग को भी मैं इतना नहीं कहूंगा, लेकिन बाकी के डिजाइन पोर्शन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ले जेई के लिए बुक जल्दी निकल जाएगी बच्चों, अब तो टाइम ही टाइम है हमारे पास। तो वही मैं कह रहा हूं, अभी आपको प्लान पूरा समझने दें, इस सेशन के एंड तक हम लोग सब कुछ बता देंगे कि कब क्या होने वाला है, ठीक है। तो यूपीआरवीयूएनएल जेई के लिए बच्चों मैं ये कहूंगा कि ये सारे पोर्शन का अभी कुछ दिन यूट्यूब में मैं सिलेबस डिस्कशन करूंगा। सबसे पहला point UPRVUNL JE paper analysis and syllabus discussion, ठीक है। ध्यान से मेरी बात को समझिएगा बच्चों, कहीं भी जल्दबाजी मत मचाइएगा। देखिए सभी लोगों ने अंट संट सिलेबस के अंट संट नहीं, मतलब मेन सिलेबस के अंदाजे लगाए थे इस पेपर में, लेकिन आया क्या था, यूपी का सिलेबस आया था पॉलिटेक्निक का, ठीक है। अब हो सकता है जल्दी जल्दी सब कोर्स भी निकाल दें कि भैया यहां से पढ़ लो यूपीआरवीयूएनएल जेई, यहां तो ये भी कराया जाएगा वो भी, लेकिन मैं ये कहूंगा बच्चों टाइम है ना आपके पास, तो संयम से काम लें। उस दिन भी मैंने आपको बताया था कि डेढ़ सौ में से चालीस से साठ क्वेश्चन जो है वो आपके यूपीआरवीयूएनएल के जेई के एग्जाम में इन पोर्शन से आए थे, है ना। तो जो जिसमें वो कैड कैम शामिल है, जिसमें सीएनसी डीएनसी शामिल है, जिसमें ऑटो कैड शामिल है, और थोड़ा बहुत पोर्शन जो है वो ईडी का भी शामिल है। तो ये सभी पोर्शन से जो फंडामेंटल पोर्शन है, आपको सबसे पहले ये समझना होगा बच्चों कि यहां पे किस टाइप के, रेड पेन थोड़ा सा चुभ रहा होगा आपको आंख में, यहां पे type of questions, type of questions और टॉपिक्स क्या रहने वाले हैं, पहले ये समझिए। किसी भी कोर्स को ना मैं निकालूंगा, किसी भी कोर्स पे ना आप जाएं, आप सबसे पहले सिलेबस को समझिएगा, ठीक है ना। एक सेशन इस पे रखेंगे, इस जो आने वाला हफ्ता है इस पे पहले मैं अच्छे से आपको यूपीआरवीयूएनएल का जो कोर सिलेबस के हट के सिलेबस है उन टॉपिक पे एक एक पे बात करते हैं कि भैया ये टॉपिक था, ये सिलेबस है हमारा कैड कैम का, तो इससे किस किस तरह के क्वेश्चन और किन किन टॉपिक से आए थे। देखो जितना आपको क्लैरिटी होगी ना उतना अच्छा मैं भी प्लान कर पाऊंगा कि अच्छा ये तो छोटी सी चीज है। मानो हमारा कैड कैम एक सब्जेक्ट है, हमें लग रहा है कि इससे बहुत कुछ आया था। मानो इसकी बेसिक बेसिक डेफिनेशन से क्वेश्चन रहा हो, मानो एग्जांपल मान लेते हैं, कुछ सच नहीं कह रहा हूँ मैं, ये एनालिसिस के बाद पता चलेगा, लेकिन एग्जांपल मान लेते हैं कि ऐसा कुछ आया हो जो बेसिक बेसिक डेफिनेशन से हो, तो हमें पता है ये काम हमारा दो तीन सेशन से हो जाएगा, तो फिर मैं भी इसका कोर्स क्यों निकालूँगा, है ना। कोई बेवकूफ बनाने वाला सीन तो करना नहीं है, तो मैं क्या करूँगा, उसे यूट्यूब में करा दूँगा। समझ आ रही बात? तो हमें अपने आप ये समझना होगा बच्चों कि किस टाइप के क्वेश्चंस हमसे पूछे गए थे, मतलब लेवल क्या था, ठीक है, और किस टाइप के टॉपिक्स जो हैं वो हमसे पूछे गए, किन टॉपिक से ये क्वेश्चन आया है। ये सारा का सारा, ये बेटा यूट्यूब लिखा तो है बच्चे, ये सब जो मैं लिख रहा हूँ ना यहाँ पे, ये सब मैंने यूट्यूब में ही डिस्कस करना है, यही तो बोल रहा हूँ। सर ये यूट्यूब पर करना प्लीज, यूपीआर जेई का एक्स्ट्रा सिलेबस। अरे मैं बोलता रहा हूँ यूट्यूब पे ही डिस्कस करूँगा, पहले सिलेबस तो समझ लो, समझ रहे ना। पेड में पोर्टल में कोई भी चीज बच्चों मैं तभी डालता हूँ जब मुझे पता है कि हाँ इसके लिए अब अलग से टाइम और अलग से चीजें प्लान करनी होंगी, ठीक है ना। और यूट्यूब में मैं तभी डालता हूँ जब मुझे पता है कि इसको मास कवर करेगा, ठीक है ना, किसी चार बच्चे या दस बच्चे के लिए नहीं, है ना। कोई भी चीज यूट्यूब में तभी डालता हूँ जब मुझे उम्मीद रहती है कि ज्यादा से ज्यादा लोगों का इसको फायदा होगा, तब भले ही आप देखें ना देखें, लेकिन मेरी उम्मीद ये रहती है, ठीक है। समझ आ रही बात? तो ध्यान से समझो। तो इसलिए अभी आने वाले वीक में हम लोग इसको डिस्कस करते हैं। पहले मैं एक एक टॉपिक पे आपको खोल खोल के क्वेश्चन एनालिसिस करता हूं। जो पेपर आए थे आपके, तीन शिफ्ट्स के पेपर थे आपके दो दिन तक, तो जो थ्री शिफ्ट्स के पेपर थे आपके, उन पेपर को अच्छे से एनालाइज करता हूं और एनालाइज करके आपको एक सिलेबस आप लोगों के साथ डिस्कस करता हूं कि क्या क्या सिलेबस किस किस टॉपिक से कितना रहा था इन टॉपिक्स में से, इन सब्जेक्ट्स में से। क्लियर है? तब उसके हिसाब से हम प्लान करेंगे कि इसको कैसे कवर करें, ठीक है। तो एक तो यूपीआरएनएल का ये हो गई बात कि डन कि कैसे करेंगे। तब हम कुछ उसमें से देखेंगे जो इसमें ज्यादा कवर हो रहा होगा वो हम पोर्टल में करेंगे, जो, जो हमारा आराम से दो चार सेशन में ही काम हो रहा होगा वो हम यूट्यूब में करेंगे, ऑब्वियस ही बात है, ठीक है ना। और हो सकता है सारा ही आसान, आसानी से कवर हो रहा हो तो सारा ही यूट्यूब में कर लेंगे। तो कोई वैसी बात नहीं है बच्चों, बड़ा ट्रांसपेरेंट आप लोगों के साथ काम कर रहा हूँ, ठीक है ना भाई। यू आर माई टीम, आपको टीम के साथ डिस्कशन करने का मतलब ही क्या, यही तो है ना कि हम लोग मिलजुल के विचार करें, ठीक है ना। मैं आपकी सोचूं, आप मेरी सोचें, ठीक है ना। हम सबका ध्यान रखते चलें, ऐसा भी ना करें कि भैया कि सर सब कुछ यूट्यूब में करा दो, ठीक है ना, और हमारा काम हो जाए। यूट्यूब में देखोगे तो खाने के वांदे पड़ जाएँगे, तो ऐसा भी देखना पड़ेगा ना कि दोनों चीज़ें जो है सही से चल जाए। भैया दवाइयाँ भी तो महँगी है, वो तो शुक्र है हमारी वाइफ का जो हमारा इलाज चल जाता है काम, नहीं तो, तो फिर हम तो डॉक्टर के चक्कर ही काटते रह जाएँ। समझ आ रही बात? क्लियर है? तो समझे ध्यान से, तो इस बात को ध्यान से समझो। बड़ा ट्रांसपेरेंट तरीके से डिस्कस कर रहे हैं तो आप भी उसको बहुत अच्छे से डिस्कशन को शामिल हो डिस्कशन में, ठीक है। नाउ अगली चीज बच्चों, यूपीआरएनएल का तय हो गया, ठीक है, यूपीआरएनएल का तय हो गया। तो आने वाले दिनों में मैं आपके साथ ये डिस्कशन करूँगा किसी भी सेशन में, जैसे ही मेरा सेशन तैयार होता है, जैसे ही मेरे को क्या पढ़ना और कैसे वो बस मतलब हाँ, तुषार वर्मा जी मैं समझ गया आप क्या कहना चाह रहे हैं नॉन टेक का, लेकिन वो सब भी एनालिसिस का ही पार्ट है बच्चे, ठीक है ना। आपको नॉन टेक बिल्कुल खुद ही से करना होगा, लेकिन क्या डिस्कस क्या पढ़ना है वो मैं समझ रहा हूँ, बिल्कुल उसमें मैं गाइडेंस दूँगा, ठीक है, घबराए ना। हाँ अमित गौर जी आप लेट हैं इस खबर के लिए। हाँ डेट वेट सबका बढ़ जाएगा बच्चों, आप टेंशन ना लीजिए। देखिए पोर्टल में आप किसी भी बैच में हैं, एग्जाम एक्सटेंड हो रहा है तो हम बेवकूफ थोड़ी ना बेटे, डेट सबका बढ़ाएँगे आगे। यहाँ बिना एग्जाम के डेट बढ़ा रहे हैं हम लोग, तो उसमें क्या बात है, ठीक है नाउ, ठीक है नाउ अब देखिए, अब अगला टीएडीसी को मैं बहुत ही आराम से छोड़ते हुए आगे निकल रहा हूं, क्योंकि उसके लिए कुछ प्लानिंग है ही नहीं मेरे पास, वो तो सर्वोपरि हो चुका है, प्लानिंग से भी बहुत ऊपर निकल चुका है वो पेपर, ठीक है। राजस्थान जेई, ठीक है, राजस्थान जेई का बच्चों अभी सिलेबस मुझे कुछ नहीं पता इसका क्या सिलेबस है, ठीक है, इसमें कुछ अलग पार्ट है या वही कॉमन सिलेबस है, ये मैं आपको आने वाले दिनों में बता दूँगा, क्लियर है ना। इधर देखो अब UKPSSC_JE का भी सेम सिलेबस, इन दोनों का जो है वो सिलेबस ही डिस्कस करेंगे पहले। तो आने वाले दिनों में यही सब सेशन रखते हैं बच्चों, मेरे ख्याल से इस हफ्ते तो खासकर इस हफ्ते में आपसे मैक्सिमम टाइम लाइव आपसे आपसे सिर्फ पेपर्स और सिलेबस डिस्कस करता हूँ, पैटर्न डिस्कस करता हूँ पहले, ठीक है। SSC JE को भी अभी कुछ करने की जरूरत नहीं है। नाउ तो कहने की बात यह है कि चाहे वो यूपीआरवीएनएल हो, चाहे वो राजस्थान हो और चाहे वो UKSSSC हो, जिन जिनका सिलेबस डिस्कस नहीं हुआ है, इनके सबसे पहले आने वाले एक दो दिन में सिर्फ और सिर्फ हम लोग पहले अच्छे से सिलेबस को समझते हैं, सिलेबस डिस्कस करते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट वीक से, मतलब ये समझ लीजिए आज, आज क्या है, ट्यूसडे है, देखिए जरा कैलेंडर, आज है हमारा ट्यूसडे, तो ज्यादा दिन नहीं लगेंगे इन सबको डिस्कस करने में, उन्नीस बीस इक्कीस बाईस, हाँ तो समझ लीजिए नेक्स्ट वीक से हम लोग दो तीन चीजें स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। आफ्टर ये सारे सिलेबस डिस्कशन के बाद कई चीजें हैं जो मेरे दिमाग में, एक एक और टॉपिक है बच्चों जो मेरे दिमाग में आ रहा है, जो कि आप लोगों को पढ़ना चाहिए, लेकिन वो हर जगह नहीं पूछा जाता। तो जो मैंने एक डिफरेंट सिलेबस की बात करी यहाँ पे, वो डिफरेंट सिलेबस में एक टॉपिक और आता है, बताओ क्या, बताओ बच्चों क्या, जो आपके लिए भी टेढ़ी खीर बना रहता है, क्योंकि जब भी उसका क्वेश्चन मैंने देखा है आप लोगों के पास आता है तो मैक्सिमम बच्चे वो भी छोड़ देते हैं इसका क्वेश्चन, ठीक है ना। वो क्या है बताइए। एक और ऐसा सिलेबस है, डिफरेंट सिलेबस में एक टॉपिक और है ऐसा जो पूछा जाता है, शिवम चौबे जी, सब चीज के उपचार हैं हमारे पास, आप बस कॉल कर लीजिएगा 8126398828 पे, ठीक है। बताएँ, है किसी के बच्चे के दिमाग में कि क्या वो टॉपिक हो सकता है? कैड कैम ऑटो कैड, अरे वो तो डाल दिया, ड्राइंग भी डाल दिया, टर्बुलेंट फ्लो, टर्बुलेंट फ्लो तो टॉपिक है बच्चों, सब्जेक्ट थोड़ी ना है। कंप्यूटर, अरे नहीं कंप्यूटर, हाँ चलो इसमें कंप्यूटर डाल दो आप लोग, ये आपका यूपीआर में तो कंप्यूटर भी पूछा जा रहा है भाई, तो कंप्यूटर डाल दो आप लोग, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन वो कंप्यूटर नहीं है बच्चों, वो मैं सीएनसी डीएनसी भी डाल दिया यार, तुम लोगों को क्या हो गया, ठीक है ना। वो है बच्चों आपका वाइब्रेशन, वाइब्रेशंस, वाइब्रेशंस भी एक टॉपिक है बच्चों जो आपको पढ़ना चाहिए, मतलब एटलीस्ट बेसिक आइडिया इसका होना जरूरी है। जब इस पे क्वेश्चन आता है तो मैक्सिमम बच्चे मैंने देखा इस क्वेश्चन को छोड़ देते हैं। समझ आ रही बात, समझे आप? दैट इज कॉल्ड वाइब्रेशन बच्चों। एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग कहां से ला रहे हो तुम, ठीक है। Vibration that is an important one, वो भी अपने आप में एक सब्जेक्ट है। तो मेरी आने वाले दिनों में आपके साथ जो है वो CNC, DNC, CAD CAM, AutoCAD, ED, ये सब पे तो सब हमारे हॉट टॉपिक्स रहेंगे ही, लेकिन साथ-साथ जो है हमारे पास इंपॉर्टेंट चीजें हैं, वो है हमारे पास दैट इज कॉल्ड वाइब्रेशन, ठीक है। पोर्टल में मैंने सिर्फ एक एक लेक्चर में ही समझाया है बेसिक बेसिक वाइब्रेशन, क्योंकि उस टाइम मुझे लगता था इससे ज्यादा पूछा नहीं जाएगा। लेकिन जब आप एई लेवल के पेपर की बात करते हैं या थोड़े अच्छे पेपर की बात करते हैं तो वाइब्रेशन जो है वो अच्छा खासा पूछा जाता है बच्चों, ठीक है ना। तो वाइब्रेशन, अ, डिप्लोमा के हिसाब से अगर जेई के हिसाब से देखो तो वो टोम के अंदर आता है, लेकिन अगर एई के हिसाब से देखो तो वो अपने आप में सब्जेक्ट है वाइब्रेशन। क्लियर है? तो इसीलिए जेई में लेवल पे जो है वो कम पूछा जाता है और एई लेवल पे ज्यादा पूछा जाता है, ठीक है ना। तो ये भी देखना जरूरी है। एचएमटी रेडिएशन सर, रेडिएशन बेटा डिप्लोमा इसमें हो रखा है, आपके यूट्यूब में भी हो रखा है, आप वहां से आराम से देख सकते हैं। क्लियर है? नाउ तो अब यहां पे ध्यान से समझो बच्चों, लास्ट जो मैं बात कर रहा हूं, lectures to come on YouTube, YouTube पे आने वाले कुछ लेक्चर्स इंपॉर्टेंट क्या-क्या रहेंगे। अभी अमित चक्रवर्ती जी ने बहुत अच्छी बात बोली थी, तो उस पर भी मेरा ध्यान अभी तक है कि बड़ा इंपॉर्टेंट बात है वो क्या ना। अब थोड़ा उजाला कर देते हैं, ठीक है ना, ताकि हम आने वाले दिनों की अब प्लानिंग जो करने वाले हैं उसके बारे में बात कर सकें।
चलिए देखिए, Lectures to come on YouTube, अगर हम बात करें बच्चों कि यूट्यूब पे आने वाले हमारे लेक्चर्स जो हैं वो किस चीज पे रहने चाहिए, तो जैसा मैंने बोला सबसे पहले UPRVUNL, JE and other exams जो भी मैंने अभी बताए थे उन सब का अच्छे से सिलेबस डिस्कशन, ये हमारी प्राथमिकता रहेगी। उसके बाद कुछ बच्चों की डिमांड थी वो भी मैं ले लेता हूं। UPSSSC_JE 2016 का पेपर सॉल्यूशन, क्योंकि बच्चों ने कहा है उसकी आंसर की चेक करनी है, तो उसका पेपर सॉल्यूशन ये भी हमारी प्राथमिकता रहेगी। तो ये मैं कल ही ले लूंगा, फ्रॉम टुमारो, फ्रॉम टुमारो ही इस पेपर को मैं लेना शुरू कर दूंगा, क्योंकि मेरे ख्याल से मैंने ले भी लिया था एक बीस पच्चीस क्वेश्चन का एक पार्ट इसका ले भी लिया था, है ना। तो इसको हम शुरू कर देंगे, ठीक है। तो पहली चीज समझे, दूसरी चीज समझे, तीसरी चीज जो मैंने बोला इंपॉर्टेंट टॉपिक्स वो रहेंगे वाइब्रेशन, ठीक है। और कुछ टॉपिक बच्चों ऐसे हैं जो मैंने यूट्यूब में स्टार्ट किए लेकिन आगे नहीं लिए, जैसे कि अभी अमित चक्रवर्ती ने ध्यान दिलाया था, that is called, uh, Bharat Gupta ji, individual Fluid Mechanics हमारे पास है, यूट्यूब में भी अवेलेबल है, और अगर आपको पोर्टल में अलग से सिर्फ एफएम पढ़ना है तो वो भी अवेलेबल है, ठीक है। या ऐसा कोई चीज है ही नहीं बच्चों जिस बच्चे के लिए यहाँ पे चीजें ना हो, ठीक है। अगला यहाँ पे बच्चों अभी बताया था बच्चों ने कि sir furnace, type of furnaces पे आपने जो है वो पूरा सेशन नहीं लिए हैं, तो फर्नेसेस का मैंने एक वन कंप्लीट किया था, पार्ट टू जो है हमारा वो कंप्लीट होना है। ऐसे कोई भी सेशन बच्चों यूट्यूब में है जो आपको लगते हैं कि मैंने स्टार्ट किए लेकिन उसको कंप्लीट कर सकते हैं, तो वो जरूर बताइएगा, उसको हम लोग कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। समझ आ रही बात? एक बच्चा चाह रहा है सिंपल हार्मोनिक मोशन, बिल्कुल, तो आप खुल के बताएं बच्चों ऐसे इंडिविजुअल टॉपिक जिन पे आपको लेक्चर चाहिए आने वाले दिनों में। मैं प्रॉपर इसीलिए लिख लिख के रख रहा हूं, मैं सर भी लिख रहा हूं, सॉरी, <laughs> सिंपल हार्मोनिक, ठीक है, मोशन। और एक मुझे याद है कि मैंने एक एस एफ डी बी एम डी की सीरीज चलाई थी, ठीक है ना, बिल्कुल एस एफ डी बी एम डी की एक सीरीज चलाई थी मैंने, एक सेपरेट सीरीज, वो भी अधूरी छूट गई थी क्योंकि यूपीआरएनएल की डेट आ गई थी उस टाइम पे, है ना। एस एफ डी बी एम डी याद होगा आपको, मॉर्निंग में मैं एस एफ डी बी एम डी कराया करता था, ठीक है ना, उसको मैं कंप्लीट कर दूंगा उस सीरीज को भी। उसमें मैं चाह रहा था कि मैं आपको हर तरह का खतरनाक से खतरनाक, इजी से इजी हर क्वेश्चन वहां सॉल्व कराऊं, तो वो भी जो है वो अधूरी छूट गई थी यूपीआरएनएल के चक्कर में, क्योंकि यूपीआरएनएल की डेट आ गई थी उस टाइम पे, तो वो भी जो है वो कंप्लीट होगी, ठीक है। तो ये सब हमारे आने वाले दिनों में प्लान रहेंगे बच्चों, ठीक है। ये कैड कैम सीएनसी डीएनसी सब मैंने यहाँ डाल दिया बच्चों, यूपीआरएनएल जेई के डिस्कशन में पहले वो चीज आ जाएगी उसके बाद।
क्लियर है? तो यहाँ पे जो है S F D B M D की पूरी सीरीज आगे मैं कंप्लीट करके डाल दूँगा, लेकिन ये, ये एक्चुअली क्या है, ये चलने फिर के लिखने वाला काम है, तो ये अभी थोड़ा रुक के होगा जब तक तबीयत पूरी ठीक नहीं हो जाती। समझ लीजिए मैं मुँह से बोल रहा हूँ लेकिन हिल टांगे रही है ऐसे करके, ना जाने क्या है, ठीक है ना। तो ये सब जो है वो कंप्लीट आपको कराया जाएगा। मोर सर्कल करा रखा है बच्चों अच्छे से। न्यूमेरिकल सीरीज में वो पोर्टल में, हाँ बच्चों एक बेस्ट सीरीज की हमारी बात हम करना भूल गए। एक पोर्टल में मैंने ली थी बच्चों न्यूमेरिकल सीरीज, तो जिस भी बच्चे ने न्यूमेरिकल सीरीज नहीं करी हुई है या न्यूमेरिकल में वो कमजोर है, तो बच्चों बहुत अच्छा मौका है अपने आप को न्यूमेरिकल सीरीज को सुधारने का, ठीक है ना। इससे बेस्ट कुछ नहीं है, मतलब कोई चीजें जो मैं बोल रहा हूं कि बेस्ट है तो वो बेस्ट रियली में है, ठीक है। तो जैसे मैं आपको फिर से यहाँ पे दिखा देता हूं कि न्यूमेरिकल सीरीज मैंने एक ली थी बच्चों, कंप्लीट न्यूमेरिकल सीरीज। अगर आप देखेंगे तो दिस इज न्यूमेरिकल, देखिए 66 वीडियोस हैं इसके अंदर, 66 वीडियोस, ठीक है ना, क्योंकि इसमें हर सब्जेक्ट है। ये देखो आप, हर सब्जेक्ट के न्यूमेरिकल सेशन यहाँ करवाए थे। सोम से हमने स्टार्ट किया था, तो ये लेक्चर 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ये ग्रीन वाले जितने भी है 12 सेशंस, 13 14 15 सेशंस, 15 सेशन में सोम, क्योंकि सोम अपने आप में पूरी न्यूमेरिकल ही है। 15 सेशन सोम्स के, फिर टोम के न्यूमेरिकल करवाए थे हर टॉपिक पे, 8 सेशन टोम के हैं, फिर बेसिक थर्मल के कराए थे येलो कलर में, देखिए ये बेसिक थर्मल के हैं, सब में सिर्फ न्यूमेरिकल है, सिर्फ न्यूमेरिकल। कोई भी सेशन आप खोल के देखेंगे तो आपको सिर्फ न्यूमेरिकल समझ में आएगा, न्यूमेरिकल दिखाई देगा। देखिए सिर्फ न्यूमेरिकल सेशन, और पूरी 3 महीने चली थी ये सीरीज, कम से कम दो ढाई महीने पूरी सीरीज चली थी, ढाई महीने, जिसमें एक एक प्रॉपर हर टफ इजी सब तरह के न्यूमेरिकल जो है यहाँ पे कराए गए थे। तो जो भी बच्चा न्यूमेरिकल में कमजोर है वो अच्छे से जो है वो यहाँ पे न्यूमेरिकल को कर सकता है बहुत अच्छे से, ठीक है। तो इस न्यूमेरिकल सीरीज में भी बिल्कुल कुछ एडिशन बाकी है, वो हम सब्जेक्ट ऐड करेंगे। जैसे बच्चे मैकेनिक्स कह रहे हैं, मैकेनिक्स मैं इसलिए ऐड नहीं कर पाया हूं अभी तक क्योंकि मैकेनिक्स में जो है वो जो लेक्चर्स होते हैं वही न्यूमेरिकल है वहां पे भी, तो वो लेक्चर जैसे ही पूरे होते हैं मैं पूरा पूरा सेशन वहां पे प्रोवाइड करा दूंगा, तो ऑटोमेटिकली वो आपका तैयार हो जाएगा न्यूमेरिकल सीरीज। तो वही मैंने आपको कहा, जैसे बेसिक थर्मल है, ऐसे ही Fluid Mechanics है, Fluid Mechanics के लेक्चर्स हैं, देखिए Fluid Mechanics के न्यूमेरिकल्स हैं सारे यहाँ पे, और न्यूमेरिकल्स ईजी भी हैं, टफ भी हैं, हर तरह का न्यूमेरिकल है यहाँ पे, ठीक है ना। क्योंकि न्यूमेरिकल को मैंने JEE AE दोनों के हिसाब से रखा था, तो न्यूमेरिकल हर तरह के हैं यहाँ पे, गर्मी के मौसम से सर्दियों के मौसम तक के सारे न्यूमेरिकल हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये न्यूमेरिकल सीरीज है बच्चों 66 की, कम से कम 66। तो क्योंकि जो भी सेशन देखो इकट्ठे लगातार चले हैं वो सेशंस तो हमेशा ही बेस्ट रहे हैं। फिर Hydraulic Machine है, फिर आरएसी है, फिर पावर प्लांट के न्यूमेरिकल है, फिर वेल्डिंग के न्यूमेरिकल है, फिर मशीनिंग के न्यूमेरिकल है, फिर पंचिंग एंड फॉर्मिंग के न्यूमेरिकल है। तो यहाँ तक हमने लास्ट इसमें किया था, लगभग लगभग यहाँ पे 8 सब्जेक्ट के टोटल न्यूमेरिकल्स यहाँ पे अभी तक हैं, ठीक है। जिसके बाद इसमें और न्यूमेरिकल्स ऐड अभी हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं, ठीक है ना। तो वो भी हम लोग ऐड करेंगे।
क्लियर है? ठीक है ना, समझ आ रही है बात? तो वो अलग चीज़ है बच्चों, पोर्टल की मैं यहाँ पे डिस्कशन नहीं कर रहा हूँ कि पोर्टल में क्या-क्या ऐड होना है, तो वो पोर्टल के जो है वो तो हम बताते ही हैं सबको, क्योंकि भैया वो पेड है। फिलहाल तो मैं आपको सिर्फ ये बता रहा हूँ कि पोर्टल पे तो ज-, लगातार मेहनत चलती ही रहती है, लेकिन यूट्यूब पे हम लोगों को क्या-क्या मेहनत करनी है फिलहाल ये डिस्कशन उस बारे में है, ठीक है ना। तो उसके लिए मैंने कुछ चीज़ें यहाँ पे लिखी बच्चों। इसके अलावा भी आपको लगता है यूट्यूब में, ठीक है ना, कि कोई भी ऐसी चीज़ जो यूट्यूब में देखो इतने सारे हैं बच्चों, यहाँ पे हम किसी भी पोर्टल में खोलते हैं, फुल कोर्स के अंदर देखते हैं तो पाँच सौ, फाइव हंड्रेड एटी टू वीडियोज आपको यहाँ दिखाई देते हैं, पाँच सौ बयासी वीडियो, ठीक है ना, जो बड़ी मेहनत से मुझे पता है कैसे कैसे हम लोगों ने जोड़े हैं, कैसे कैसे मैंने ये सेशन लिए हैं, ठीक है। ढाई हजार वीडियो या हजार वीडियो होने से कुछ नहीं होता है बच्चों, इफेक्टिव वीडियोस होने चाहिए जिनसे आपका हर तरह का पेपर का क्वेश्चन हो सके। तो मैंने कोई भी वीडियो डाले हैं उसमें वो सिर्फ इसी उम्मीद से डाले हैं, इसी सोच को ध्यान में रखते हुए डाले हैं कि क्वेश्चन सॉल्व, बस क्वेश्चन सॉल्व हो, इससे ज्यादा कुछ नहीं, और कंसेप्ट बने। क्लियर है? ठीक है। नाउ यहां पे जनरल इंजीनियरिंग को लेके बच्चों मैंने आपको बताया कि जनरल इंजीनियरिंग के मैं सिलेबस को डिस्कस जरूर करूंगा यूट्यूब पे, ठीक है। क्या है सर जायरोस्कोपिक अप्रोच? <laughs> अमित ध्यानी जी इतनी जबरदस्त स्पेलिंग है, मतलब पहली बार देखी मैंने जायरोस्कोप की ये वाली स्पेलिंग, ठीक है ना, ये वाली स्पेलिंग मैंने नहीं देखी, ठीक है। तो इसमें अगर आपको बच्चों यूट्यूब में याद रखिए, मैंने यूट्यूब के सेशन की बात करूं तो यूट्यूब में आपको इनमें से कोई भी और सेशन जो मैंने बता दिए आने वाले दिनों के सेशंस वो तो ये हैं, लेकिन इस पे आपको कोई भी सेशन जो है वो अलग से आपको और पढ़ना है यूट्यूब में, तो प्लीज इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। देखिए आपके पास बहुत ज्यादा गैप नहीं है, अगर हम पीछे के वीडियो, पीछे के सेक्शन में दोबारा जाऊं मैं, ठीक है, अगर मैं पीछे के सेक्शन में दोबारा जाऊं, मुझे बैकग्राउंड ब्लैक करना पड़ेगा, अगर मैं पीछे के सेक्शन में दोबारा जाता हूं तो यहाँ पे आप लोगों ने देखा था बच्चों कि जितना भी मैंने चीजें डाली थी उसमें अगर आप देखोगे तो मैक्सिमम पेपर सब मार्च अप्रैल में ही है ना, मार्च अप्रैल मई जून है ना। तो आपके पास मतलब जनवरी, आपके पास ज्यादा नहीं लेकिन जनवरी चल रहा है, लगभग खत्म होने को आया है, फरवरी और मार्च में आपके पास पेपर का टाइम आ जाएगा। तो आपके पास बहुत ज्यादा नहीं है कि आप सोचे कि बहुत पेपर एक्सटेंड हो गए तो हमारे पास बहुत लंबी छुट्टियां पड़ गई हमारी, ठीक है ना। याद रखिएगा यहां पे जनवरी फरवरी मार्च बच्चों सिर्फ आपके पास जो है मात्र दो महीने हैं, क्योंकि जनवरी तो हो ऑलरेडी आधा निकल गया, आज अट्ठारह तारीख है तो मतलब बीस जनवरी से लेके बीस मार्च तक की अगर आप बात करें तो यही है आपके पास टाइम। तो exactly you have only two months, ठीक है ना, आपके पास जो है वो सिर्फ ले दे के दो महीने हैं। समझ आ रही बात? दो महीने बाद फिर से वही एग्जाम का संग्राम जो है वो शुरू हो जाएगा, ठीक है ना। तो याद रखिए बच्चों, आपको इस दो महीने को प्रॉपर यूटिलाइज करना है कुछ इस तरह से कि हमारे जो है वो ये सारे सेशन तो आप कंप्लीट करें ही करें, लेकिन साथ साथ जो है, ठीक है ना, ये सारे सेशन तो कंप्लीट करें ही करें, लेकिन साथ साथ जो है वो दो महीने के अंदर आपको समझ लीजिए, खासकर फरवरी का सेशन, फरवरी के सेशन को मैं कहूंगा कि इससे पहले कोई बड़ा पेपर नहीं है आपका, तो फरवरी के सेशन में जो मैं कहूंगा आपको वो ये करें बच्चों, कंटेंट ऐड कर लें थोड़ा और, ठीक है, कंटेंट एडिशन का काम कर लें कि जो जो आपने अभी तक नहीं पढ़ा है या छुट गया है किसी वजह से, आपको टफ लगा है या मैंने नहीं कराया है किसी भी तरह से, तो वो कंटेंट एडिशन कर ले बच्चों फ्रॉम द फर्स्ट मार्च, क्योंकि दो ही महीने बोल रहा हूं ना, फ्रॉम द तो फरवरी तक, 28 फरवरी तक, ठीक है, यूपीआरएल की तरह उनतीस फरवरी तक नहीं, 28 फरवरी तक जो है वो आप अपना कंटेंट एडिशन का काम कर लें, मतलब और भी ज्यादा नई नई चीजें पढ़ लें, ऐड कर लें, ठीक है ना, समझ आ रही बात। और मैं भी आपको नए नए टॉपिक्स पे यूट्यूब में रैंडम खूब सारे वीडियोस नए नए डालता रहूंगा, नई नई चीजें आपको सिखाता रहूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे फिलहाल हम मतलब प्रैक्टिस जो हम कर रहे थे प्रैक्टिस, वो प्रैक्टिस को फिलहाल बंद करेंगे, ठीक है। काफी समय से यूट्यूब में मैं प्रैक्टिस ही करा रहा हूं क्योंकि पेपर लगभग लगातार चल रहे थे, तो आपको याद होगा पिछले पांच छह महीने अगर आप देखोगे पुराने वीडियोस यूट्यूब में खोल के, ठीक है ना, देखो अगर मैं यूट्यूब में पुराने वीडियोस खोल के देखता हूं तो पिछले पता नहीं कितने साल महीनों से मैं सिर्फ आपको प्रैक्टिस ही करा रहा हूं। देखो ये सारे प्रैक्टिस सेशन, देखो प्रैक्टिस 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 सेशन, ये देखो practice set practice set practice set practice set, देख रहे हो आप, practice NHPC objective practice practice practice, देख रहे हो आप, दो मंथ निकल गए पीछे के, पिछले के दो महीने से, मतलब आप UPRVUNL JE practice practice, UPRVUNL JE की प्रैक्टिस, उससे पहले यूकेपीएससी प्रैक्टिस, ये समझ लीजिए एनपीसीआईएल, यूपीआरएल जेई, आईएएस के मशीनिंग क्वेश्चन, तो यहां तक कम से कम पिछले चार महीने से मैं आपको सिर्फ प्रैक्टिस करवा रहा हूं बच्चों, सिर्फ प्रैक्टिस। अगर आप पिछले चार महीने से बच्चा खोल के यूट्यूब का सेशन देखेगा तो सिर्फ प्रैक्टिस सेशन चल रहे हैं, कभी 25 डेज, कभी सिलेक्शन सीरीज, तो मतलब कितने हजारों क्वेश्चन आप लोगों ने कर लिए होंगे यार प्रैक्टिस, देख रहे हो इतने क्वेश्चन आप लोगों को प्रैक्टिस ऑलरेडी करा चुके हैं, तो मतलब प्रैक्टिस बहुत हो चुकी है बच्चों ऑलरेडी। अगर आपको यूटिलाइज करना चाहेगा तो वो इतने सारे सेशन देख के आराम से दुनिया भर के क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकता है, ठीक है, समझ आ रही बात, इतने सेशन से आपको प्रैक्टिस करवा रहा हूं मतलब। तो यहां पे इसलिए याद रखिएगा बच्चों, प्रैक्टिस अभी फिलहाल बहुत हो चुकी है, ठीक है। अभी फिलहाल हम लोग क्या करेंगे, ठीक है, कंटेंट एडिशन का काम करते हैं फरवरी तक, 28 फरवरी तक जो है प्रैक्टिस सेशन को बंद करके कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ कंटेंट ऐड करेंगे, क्योंकि मैं भी चाहता हूं यूट्यूब में कुछ कंटेंट वीडियोस भी आए, काफी समय से नहीं आए हैं, ठीक है, अमित ध्यानी जी समझ गया बिल्कुल, अब आपकी बात गायरोस्कोपिक इफेक्ट के बारे में लेक्चर प्लीज जरूर बताएंगे। ठीक है, लिख लेते हैं आपका गायरोस्कोपिक इफेक्ट भी। वैसे इतना इंपॉर्टेंट नहीं है पेपर के लिए, लेकिन फिर भी किसी बच्चे को समझ नहीं आता तो उसको बड़ी दिक्कत होती है, तो कुछ क्रिएटिव तरीके से बताने की कोशिश करूंगा। नॉर्मल लेक्चर तो सभी ने देखे हैं, लेकिन कोशिश करूंगा जैसे ही ठीक होता हूँ गायरोस्कोपिक इफेक्ट जो है, ये दोनों S F D, B M D, gyroscopic effect, ये आपको मैं मतलब बोर्ड वाले लेक्चर तो मैं ठीक होने के बाद ही आपको दे पाऊंगा। ठीक है, ये शायद हो सकता है एक आधे हफ्ते में बिल्कुल ठीक हो जाऊं, क्योंकि इसमें मुझे उछलने कूदने की जरूरत पड़ेगी और अभी हालत बोलने की बड़ी मुश्किल से आ रही है, उछलने कूदने की तो दूर की बात है। क्लियर है, समझ आ रही बात? तो इसलिए 28 फरवरी तक आप लोग भी बिल्कुल दिमाग में फिक्स कर लीजिए बच्चों कि आज से लेके अप टू आज 18 मार्च, 18 मार्च, और मुझे प्रॉमिस करिए 18 मार्च टू 28, क्योंकि इससे पहले सॉरी 18 मार्च कह रहा हूं मैं, आज क्या चल रहा है, जनवरी, 18 जनवरी टू 28 फरवरी, ठीक है, अट्ठाईस, अट्ठारह जनवरी से 28 फरवरी तक आप लोग भी मेरे साथ बिल्कुल तैयार हो जाइए। और मेरे साथ ही नहीं, मेरे भरोसे ही नहीं, भैया तबीयत खराब चल रही है, किसी का कोई भरोसा है क्या? एक सेकंड मैं आप लोगों को सच्चाई बता दूं जीवन की कुछ यहाँ पे। एटीन्थ ऑफ जैन से लेके टू ट्वेंटी एट्थ ऑफ फेब तक, ठीक है, चाहे वो यूट्यूब के बच्चे हों, चाहे वो पोर्टल के बच्चे हों, स्पेशली मैं यूट्यूब वालों के लिए स्पेशली कह रहा हूं, आप लोग कसम खा लीजिए कि सिर्फ और सिर्फ कंटेंट ऐड करेंगे, मतलब नया नया कंटेंट पढ़ेंगे, जिस पे आप वीक हो उससे पढ़ो अच्छे से, न्यू कंटेंट ऐड करो या अपना वीक कंटेंट जिस पे आप वीक हो उस कंटेंट को और ज्यादा स्ट्रांग करो, वीक टू स्ट्रांग, मतलब प्रैक्टिस मत करो, पढ़ो, ठीक है ना। प्रैक्टिस कैसे करो कि हाँ ठीक है ये टॉपिक पढ़ लिया, उसके क्वेश्चन देख लिए, इस तरह कर लो, पर बहुत ज्यादा ऑब्जेक्टिव मत देखो, ऑब्जेक्टिव देखने पीछे के सेशन देखो, ठीक है ना, ठीक है। तो यहां पे याद रखिए। और दूसरी बात जो मैं जीवन की सच्चाई की बात कर रहा हूं वो ये है कि मेरे भरोसे सिर्फ मत रहो। मैं ये वादा कर रहा हूं आपसे कि 18 से 28 फरवरी तक मैं आपको कंटेंट ऐड करके दूंगा, कई सारी चीजों पे सेशन लूंगा, कई सारी चीजें आपको पढ़ाऊंगा, लेकिन ये तभी करूंगा जब मैं ठीक रहूंगा, ठीक है। तो अगर ठीक रहूं ना रहूं, आप लोगों को ये काम करते जाना है बच्चों खुद से भी। अगर मानो मैं किसी वजह से सेशन नहीं ले पाया तो ये नहीं कि आप खाली बैठे हैं, आप कंटेंट ऐड करते रहिए, किताबें पढ़िए, जो है वो इंटरनेट पे देखिए, आर्टिकल पढ़िए, कहीं से पढ़िए, लेकिन कंटेंट ऐड करिए। अब इस कंटेंट एडिशन में बच्चों एक और वैल्यू एडिशन में और ऐड कर दूं कि आपको जो मैं गाइडेंस सेशन देने वाला हूं बच्चों उसको नहीं छोड़ना है प्लीज। आप अभी भले ही उस पर यकीन ना कर रहे हो, लेकिन जो गाइडेंस सेशंस आपको मैं देने वाला हूं आपके प्लान बी के लिए, मतलब आपकी जॉब सिक्योरिटी के लिए, ठीक है, समझ रहे ना? सबसे बड़ी दिक्कत मैंने कहा ना उसी में आ रही है मुझे, लोगों को लाने में इस प्लेटफॉर्म में, वो बहुत दिक्कत आ रही है। तो वो किसी तरह से मैं कर, अ, कोशिश करता हूँ जल्द से जल्द वो चीजें कर पाए, तो वो जरूर देखिएगा बच्चों प्लीज। ये तो मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है, क्योंकि मेरा सारा करा कराया खर्चा जो है, इवन विष्णु सर को लाने के पीछे भी कारण यही था कि यही आर एन डी वाले काम हमारे हों, वैल्यू एडिशन वाले, ठीक है ना। उनसे मुझे वो लेक्चर थोड़ी ना दिलवाने जो मैंने ले रखे हैं ऑलरेडी, ठीक है भाई, मैंने अपनी तरफ से बेस्ट ले लिया है, मुझे किसी से नहीं दिलवाना है अब वो सेशन। तो मुझे तो सेशन दिलवाना था मेनली आर एन डी वाले काम से, ठीक है। तो ये वैल्यू एडिशन जरूर करते रहिएगा बच्चों। कोई भी मैं स्किल इनहेंसमेंट वाली प्लेलिस्ट में वीडियो डालता हूं, ठीक है, जो भी वीडियो डलता है कोई भी सर उसे ले उस वीडियो को, कहीं से भी वो बन के कैसे भी करके आए, लेकिन प्लीज उस वीडियोस को जरूर देखिए, समझिए बात को। मैंने क्या बोला, आपको कोई पत्थर की लकीर नहीं मानना है, सोचना है, समझना है, अंडरस्टैंड करना है, ठीक है, समझ रहे ना, अंडरस्टैंड करना है और जो है उसके बाद उस पर रिएक्ट करना है कि क्या करना है, वो अपनी सूझबूझ से आपको सोचना है। कोई कंफ्यूजन होता है तो बात करनी है, क्लियर है, ठीक है। सर प्लीज सर कोई काम तो बताएं, I need work please sir, आपके साथ काम करना है। बेटे मेरे साथ तो काम करना बहुत बेकार है, देखो मेरे साथ तो काम करने को ही नहीं मिलता है, तबीयत खराब हुई सबकी छुट्टी कर दी हमने, है ना, तो क्या ही काम करना है यहाँ पे, कुछ काम तो सारा खुद ही करना है, ठीक है। तो काम की टेंशन नहीं है बच्चों यहाँ पे, तो मेरे साथ तो नहीं, बट हाँ ये है कि काम और जगह जो है वो करने की जरूरत है, ठीक है। क्या क्या कर सकते हैं अभी उन सब के बारे में हम लोग बात करेंगे, तो बिल्कुल हेल्प करेंगे बच्चों, हर एक बच्चे की हेल्प करेंगे, ठीक है ना, आप बिल्कुल टेंशन ना लें, ठीक है ना। तो मैंने क्या बोला, ये जो भी होगा बच्चों प्लीज प्लीज प्लीज, मतलब जितना हाथ जोड़ के मैं हाथ बना नहीं पा रहा हूं, लेकिन जितना हाथ जोड़ के मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं उतना आप लोग जो है, <laughs> ठीक है, उतना जो है वो प्लीज इन वीडियोस को जरूर देखिए, इनको हल्के में मत लीजिएगा, बहुत जरूरी है, बहुत ज्यादा जरूरी है, माहौल को बदलना बहुत जरूरी है। इवन मैं कहता हूं कि अगर किसी बच्चे को भी कुछ कहना है, उसको भी कुछ क्रिएटिविटी दिमाग में आ रही है, कुछ उसके भी अंदर उपज रहा है, तो हमें टेलीग्राम करे बच्चों। अगर कुछ अच्छी चीज होगी डिस्कस करने वाली, या आप कुछ सीख चुके हैं, आपको लगता है कि नहीं आपके भाई, आपके ब्रदर, आपके कोई दोस्त, आपको लगता है यार ये कुछ अच्छा सीख के सेटल, सेटल हो गया, जैसे मैं कल एक बच्चे की बात बता रहा था, तो ऐसा कोई सेटल अगर हुआ है तो आप उसे प्लेटफॉर्म पे ला सकते हैं, वो अपने आइडिया शेयर कर सकता है। क्लियर है? पूजा गुप्ता जी मैंने प्लानिंग बता दी है बेटा, प्लानिंग बता दी है, सेशन को पीछे से देखिएगा अगर आप लेट आए हैं तो, मैंने प्लानिंग बता दी है आपको, ठीक है। तो ये दोनों चीजें, तो मतलब अभी 28 फरवरी तक पूरा अपना कंटेंट एडिशन में जो जो आपका पेपर है, जिसका UPSSSC_JE पेपर है सिर्फ, तो वो बाकी चीजों को पढ़ना शुरू करे और पेपर के लिए, जिसका यूपीआरएनएल पेपर है तो वो कंटेंट एडिशन करना शुरू करे। जैसे जैसे मैं बताते जाऊंगा कि क्या क्या कंटेंट सीएनसी, कैड, कैम इनसे आ रहा है, वो इनका कंटेंट ऐड करना शुरू करे। जिनका यूकेपीएससी है वो यूकेपीएससी के सिलेबस के हिसाब से ऐड करना शुरू करे। मतलब आप कंटेंट ऐड करिए, जो जो कमी रह गई है आपके पढ़ाई में सिलेबस में वो ऐड कर लीजिए। फिर from the first March, from the first March मैं आपकी प्रैक्टिस सीरीज जो है वो, जो भी पेपर हमारा सबसे पहले सामने होगा उसकी प्रैक्टिस सीरीज जो है टेन टेन डेज की हम लोग स्टार्ट कर देंगे। ठीक है, समझ आ गई बात, क्लियर है? अरे भैया नारे वारे मत लगाओ, ठीक है, समझ आ गई बात। ये हाथ मैंने दो हाथ जोड़ के बनाए थे बेटा, वो ऐसा वाला हाथ नहीं है, ठीक है, समझ रहे ना। तो यहाँ पे आपको ध्यान ये रखना है कि इन दो चीजों पे प्रॉपर काम करना है। तो आज से 28 तारीख तक कंटेंट एडिशन करिए, जो वीक है उसे स्ट्रॉन्ग करिए, मतलब अपने कंटेंट को पढ़िए और कंटेंट को बढ़ाइए। उसके बाद 1 मार्च से हम लोग वापस प्रैक्टिस पे आ जाएंगे। तो 1 मार्च से अप्रैल वाले पेपर के लिए जो भी हमारे पास सामने पेपर होगा उसकी प्रैक्टिस हम लोग स्टार्ट कर देंगे। 2 से ज्यादा पेपर होंगे तो दो हम टेन टेन डेज की प्रैक्टिस कर देंगे, ठीक है। बाकी पोर्टल वालों के लिए जो पोर्टल को लेके प्लानिंग है उनके बैचेस की, वो मैं उनके उनके बैच में गाइडेंस सेशन में कल से डालना शुरू कर दूंगा। तो यूकेपीएससी का जो पोर्टल में प्लानिंग है वो पोर्टल उनके वाले में डालूंगा, जो दूसरे में है दूसरे वाले में डालूंगा, ठीक है। बिल्कुल संदीप जी, वायरल फीवर बहुत जबरदस्त चल रहा है, तो तबीयत का तो देखो बच्चों विशेष ध्यान रखिए, तबीयत तो सर्वोपरि है, सर्वोपरि भैया, हम तो नतमस्तक है तबीयत के आगे, क्योंकि जितना मर्जी चाहे आदमी अकड़ दिखा ले कि कल से बेटा ये कर दूंगा वो कर दूंगा, तबीयत 2 मिनट में बाजे बजा देती है, ठीक है ना। तो इसलिए तबीयत से तो हम सिर्फ प्रार्थना कर सकते हैं कि भैया ठीक रखो, जब तक धरती में रखना है कुछ ढंग के काम करने के लिए तब तक ठीक रखो, बाकी उसके बाद ठीक ही है, ठीक है बच्चों। तो इसीलिए जो पोर्टल वाले बच्चे हैं वो तो बिल्कुल ना घबराएं, वो तो उनके पास तो सब कुछ सारा खजाना उनके पास है, ठीक है, सेशंस का पेपर निकालने के लिए। बस जो कमी रहती है वो आप ही की मेहनत की रहती है और कुछ भी नहीं। भले ही कमी आप हमारी निकालते रहें लेकिन कमी आप ही की रहती है, ठीक है ना, क्योंकि वहां सारा खजाना है पेपर निकालने के लिए जिन्होंने निकाल लिया है ऑलरेडी, ठीक है। तो चलिए बच्चों, ऑल दी वेरी बेस्ट। तो कल से जो है, हाँ तबीयत बहुत तेजी से खराब हो रही है बच्चों, तो ध्यान रखिएगा, स्पेशली मैं बोल रहा हूँ, स्पेशली बहुत अपनी तबीयत का ध्यान रखिएगा, अच्छा साफ सुथरा खाएं, फिर से बचें बच्चों भीड़ भाड़ वाले इलाके में जाने से। मैं बोल रहा हूँ ना, मैं एक ही दिन गया हूँ, ठीक है, तो सभी लोग बचें, ठीक है। देखो ये मत सोचिएगा कि कोविड वोविड हो सर, देखो आप भी तो आराम से बैठे हैं, कोई भी समस्या हो बच्चों वो तो आपकी विल पावर है कि आप क्या कर रहे हैं या कैसे कर रहे हैं। तो मैं तो बच्चों के मोटिवेशन से ही बैठा हूं, लेकिन ये जरूरी नहीं है, आराम जरूरी है। तो जहां आपको आराम लगता है आप आराम करें, अपने हिसाब से चीजों को ढालें, लेकिन कोशिश करें पहले तो अवॉइड करें, ठीक है। तो सतर्कता पूरी रखिएगा अभी भी, ठीक है ना, चाहे गवर्नमेंट जितना मर्जी आसान कर दे चीजें, ठीक है ना। जब मौका मिला है, पेपर ही तो मजबूरी थी हमारी कहीं जाने की, अब जब पेपर ही नहीं है तो फिर क्यों फालतू निकलना है इधर उधर, है ना, फिर तो उतना ही निकले जितनी जरूरत है। क्लियर है? चलिए बच्चों, तो कल मिलेंगे हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट सेशन के साथ, जहां पे मैं UPSSSC_JE 2016 का पेपर आगे आपको सॉल्व करवाऊंगा, पहली चीज, और साथ साथ जो है वो कई सारे ऐसे गाइडेंस वीडियो हम कल से लाने शुरू कर देंगे, ठीक है, जिसमें आपको सिलेबस में डिस्कस करूंगा, ठीक है।
दो मंथ में एक ही दिन गया था आप, गए थे आप? हाँ बिल्कुल, एक ही दिन गया था और उसी दिन हो गया बस काम। ठीक है, अब सोचा था मैंने भी आराम से कि तीस तारीख तुम्हारा पेपर निकल जाएगा, तेईस तारीख को, तेईस जनवरी को एई वालों को पेपर हो जाएगा, तीस तारीख को जेई वालों को हो जाएगा। और पूरा प्लान था मेरा कि पाँच छः दिन के, उस दिन बोल भी रहा था मैं कि पाँच छः दिन के लिए आराम से गाँव जाके सुकून में बैठूँगा, लेकिन काहे का सुकून, ना तुम्हें है ना हमें है। ठीक है ना। तो चलिए यहाँ पे इसी सुकून के साथ आपस में ही ऐसी सुकून बांटते हैं, सुकून भरी बातें करते हुए। ठीक है, और रिलैक्स रहो बच्चों, मैंने बोला ना जीवन में समय से पहले किसी को कुछ नहीं मिलना है, तो हम जितना मर्जी चाहे उछल कूद मचा लें, चीजें हमें हमारी मेहनत के हिसाब से जरूर मिलेगी। समय बस आगे पीछे होता है। मेरे को तो लगता है कि लक भी जो है ना, वो लक सिर्फ आपके साथ खिलवाड़ एक ही चीज में कर सकता है, वो है समय। लक आपका बहुत कुछ नहीं बिगाड़ सकता, लेकिन वो सिर्फ एक ही चीज बिगाड़ सकता है, वो है आपका समय। कि आपको जिस टाइम जो चीज चाहिए शायद उस टाइम ना मिले, आगे पीछे हो जाए, लेकिन लक मिलती हुई चीज को रोक नहीं सकता, ये कंफर्म सी बात है। तो इसी नोट पे आज की बात हम समाप्त करते हैं। Thank you very much.